Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal Popli and इस पर्टिकुलर वीडियो में हम देखने वाले हैं हमारी full package सीरीज का चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम है business environment. सो, इस सीरीज में हमने दो वीडियोस ऑलरेडी रिलीज करवा दी हैं, फर्स्ट और सेकंड चैप्टर की। किसी भी स्टूडेंट ने अगर अभी तक नहीं देखी है, लिंक आपको प्लेलिस्ट का मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, फट से जाके देख लीजिए। ये सीरीज हम सैम्पल पेपर के बेसिस पे बना रहे हैं। जो CBSE ने सैम्पल पेपर रिलीज किया था उसमें जिस तरह से क्वेश्चन दिए हुए थे, जो पैटर्न फॉलो किया हुआ था, एग्जैक्टली सेम पैटर्न हम यहाँ पे कॉपी कर रहे हैं, लेकिन चैप्टर वाइज, ताकि आप लोगों की प्रेपरेशन बहुत ही बढ़िया तरीके से हो जाए। ठीक है, तो इस सीरीज का एक भी वीडियो स्किप नहीं करना है। हार्डली ट्वेल्व थर्टीन वीडियोज होंगे, उसमें भी तुम स्किप करोगे तो क्या ही मतलब बनेगा, राइट। तो बारह तेरह वीडियोज देखने हैं देख लो, और ज़्यादा ड्यूरेशन की भी नहीं बना रही मैं, जितना हो पा रहा है उतना कंसाइज वे में बनाने की कोशिश कर रही हूँ। सो फायदेमंद चीज है, स्किप मत करना, ओके। चलो एक छोटी सी जानकारी तुम लोगों को दे दूं that magnet brains अब तुम लोगों को वीडियोस के साथ साथ बुक्स और ई बुक्स भी प्रोवाइड कर रहा है। सिंपल सा तरीका उन बुक्स और ई बुक्स को लेने का ये है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म का लिंक लिखा हुआ है जिस पे तुम्हें क्लिक करना है। थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन वो तुमसे तुम्हारे बारे में पूछेंगे, वो फिल करनी है, एंड then उसके बाद तुम्हारे को magnet brains से कॉल आएगा कि कैसे तुम इन बुक्स को ले सकते हो, या फिर हो सकता है एक मेल आ जाए। ठीक है, तो जो भी उनका तरीका होगा तुमसे कम्युनिकेट करने का वो कर लेंगे और तुम्हें बता देंगे। ये बुक्स में सब कुछ अवेलेबल है, फॉर से MCQs, topic wise explanation, question, subjective वाले, केस बेस्ड क्वेश्चन, हर तरह की इंफॉर्मेशन, हर तरह की क्वेश्चन, हर तरह की जितनी भी एक्सप्लेनेशन हो सकते हैं वो सब इसमें इंक्लूडेड है। तो काफ़ी फायदेमंद है, if you want to take it, take it. चलो <clears throat> अब इस पर्टिकुलर वीडियो में या full package सीरीज में क्वेश्चंस किस तरह से पूछे जाएंगे, किस वे में आएंगे, उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। They say question one to twenty, they say नहीं एक्चुअली we से, क्योंकि हमने बनाए हैं ये, ठीक है। तो क्वेश्चन वन टू ट्वेंटी जो है वो एक मार्क क्वेश्चन है जिसमें हम एमसीक्यू के आंसर्स देंगे। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस इसमें रहेंगे, चार ऑप्शन के साथ आपको उसे आंसर करना होगा। अब इसमें असर्शन रीजन भी आ सकता है, मैच the following भी आ सकता है, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन भी आएंगे, केस बेस्ड क्वेश्चन भी आ सकते हैं, ठीक है। बाकी सब में मैंने बोला कि आ सकते हैं, लेकिन पिक्चर में मैंने बोला आएंगे, क्योंकि पिक्चर तो हर उसमें होगा ही होगा, ओके। और ये फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया गया है, तो इस वाले क्वेश्चन को थोड़ा सा सीरियसली लेना ना, क्योंकि मैंने देखा है, मतलब लाइक जिन बच्चों को मैं फिजिकली पढ़ाती हूँ लाइव क्लासेस में, उनका देखा है कि वो कहीं ना कहीं ना पिक्चर्स में थोड़ा सा गलतियां कर रहे हैं। तो it's better कि तुम क्या करो, एनसीईआरटी की जितनी भी पिक्चर्स है ना उनको एक बार स्टडी कर लो, वो कौन से कॉन्सेप्ट से रिलेट करती है वो समझ लो, और वो क्यों वहाँ पे दी हुई है, कैसे दी हुई है वो समझ लो, ठीक है। तो कोई भी तुम्हारा पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन गलत नहीं होगा। दो मार्क एक ही है, मतलब मिलना तुम्हें एक ही नंबर है, लेकिन दस फोटोज़ देखने के बाद अगर तुम्हें एक नंबर गारंटी हो रहा है तो क्यों नहीं कर रहे तुम, है ना। बूंद बूंद से तो सागर बनता है, एक एक नंबर से इंसान फेल या पास होता है, एक एक नंबर से कभी कभी फर्स्ट या सेकंड पोजीशन तय होती है।
Like I remember my school days, there was this girl, Neha नाम है उसका, she is in government services आजकल, और उसका और मेरा बहुत कंपटीशन चलता था, बहुत ज़्यादा ही, मतलब नेक टू नेक कंपटीशन होता है ना, वैसा चलता था। कभी उसका एक नंबर ज़्यादा, कभी मेरा एक नंबर ज़्यादा, और फाइनल एग्जाम में सिर्फ एक नंबर से मैंने उसको पीछे कर दिया था, ठीक है। और मुझे बहुत खुशी हुई थी इस चीज़ की, बट सिर्फ एक नंबर से लाइफ लॉन्ग उसको रिग्रेट रहेगा और मुझे लाइफ लॉन्ग इस बात की खुशी होती रहेगी कि I got one mark extra, जिसकी वजह से मेरी और उसकी पोजीशन डिफरेंट हो गई थी। तो कई बार ऐसा होता है आपके स्कूल में, आपके फ्रेंड सर्कल में आपका किसी के साथ कॉम्पिटिशन चलता है, जैसे बिल्कुल ऐसा ऐसा कॉम्पिटिशन चलता है कि हल्की सी भी गलती आपकी आपको पीछे कर सकती है, तो वो गलती मत करना, यहाँ पे अपने मार्क्स सिक्योर्ड कर लेना, जितने आ सकते हैं उतना तो लाओ ना। चलो क्वेश्चन 1 21 टू 24 है 3 मार्क्स वाले, जिसमें सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस तुमसे पूछे जाएंगे, जिसमें तुम्हें लिखना पड़ेगा ऑब्वियसली। फिर आएगा तुम्हारा क्वेश्चन नंबर 25 से 30, जो कि 4 मार्क्स का होगा। इसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, लिखना होगा तुम्हें, लेकिन साथ साथ हो सकता है कुछ केस बेस्ड क्वेश्चंस भी हों, ठीक है। और ये चैप्टर जिस तरह का है ना, इसमें मैक्सिमम तुम्हारे केस बेस्ड क्वेश्चन आने वाले हैं। ऐसे मानो वो तुमसे पूछेंगे ये चेंज आया बताओ ये कौन से वाला चेंज है, ये चेंज आया बताओ ये कौन से वाला चेंज है, तो ऐसे पूरे ही तुम्हारे काइंड ऑफ प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, केस बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। थर्टी फर्स्ट से थर्टी फोर जो है वो 6 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, मतलब इसमें लिखना भी बहुत भर भर के पड़ेगा तुम्हें, and at the same time इसमें कुछ केस बेस्ड क्वेश्चंस भी हो सकते हैं। अच्छा एक चीज़ बता दूं, जो वर्ड लिमिट होती है ना वो यूजुअली सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए होती है, वो केस बेस्ड क्वेश्चंस के लिए नहीं होती। कई बार केस बेस्ड क्वेश्चंस में बिल्कुल आपसे आंसर जस्ट ऐसे ही पूछा होता है कि बताओ state the name of that particular thing. यहाँ पे तुम्हें एक्सप्लेनेशन नहीं लिखना है, तुम्हें सिर्फ स्टेट करना है, तो वहाँ पे स्टेट करने पे ही तुम्हें पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। तो ये जो वर्ड लिमिट है ना, ये, अ, केस बेस्ड क्वेश्चंस पे अप्लाई नहीं होती है यूजुअली। तो बट फिर भी अगर मान लो तुम्हारे को ऐसा लगा है कि 6 नंबर का क्वेश्चन है, मैं थोड़ा और एक्स्ट्रा इसमें लिख सकता हूँ और you know, uh, word limit भी एक्सीड नहीं कर रहा हूँ, तो लिख देना, क्या जा रहा है। अदरवाइज पहली प्रायोरिटी तुम्हारी ये होनी चाहिए कि सब्जेक्टिव वाले में पूरा पूरा लिखो तुम। अब यहाँ पे देख लो 3 घंटे का तुम्हारा पेपर होने वाला है, ये जो इस पर्टिकुलर वीडियो में कवर किया गया है, और 80 मार्क्स इससे तुम्हें मिल सकते हैं। मैक्सिमम मार्क्स मतलब क्या है, पूरा पेपर कितने नंबर का है, 80 मार्क्स का है। अब ये वीडियो एक्चुअली 1.5 घंटे में ख़त्म हो जाएगी, रीज़न भी मैं लिख नहीं रही हूँ, मेरे सामने क्वेश्चन है और उसके आंसर्स होंगे जो मैं आपको बोल के मतलब समझाऊंगी, ठीक है। तो मैं लिख नहीं रही हूँ इसलिए मेरा जल्दी फास्ट फास्ट कंप्लीट हो रहा है। बाकी 3 घंटे का पेपर होने वाला है, तो अगर तुम वाकई में बैठ के मेरे साथ ये अटेम्प्ट कर रहे हो तो तुम 3 घंटे में से फिनिश कर लो, ये इंश्योर कर लेना, ओके। अब इसमें 34 क्वेश्चन होंगे टोटल, जैसे कि हमने देखा ही, बाइफिकेशन देख लिया। हर क्वेश्चन कितने मार्क्स का है वो उसके आगे इंडिकेटेड है, so you don't have to worry about that. जितना भी नंबर लिखा होगा उसके according you have to write your answer. आपको बिल्कुल ब्रीफ में और टू द पॉइंट बात करनी है, ज़्यादा फालतू बकवास वो नहीं चाहते हैं। वो चाहते हैं कि भैया जितना तुमसे पूछा हुआ है उतना ही बताओ, राम सीता के क्या लगते थे, तो राम सीता के क्या लगते थे बस वही लिखना है। राम और सीता की जन्म कथा और वो सब, वो कैसे वन में रहे, क्या किया, वो सब नहीं लिखना है। ये बीकॉम का एग्जाम नहीं है जहाँ पे आपसे लंबी स्टोरीज बुझाना चाहते हैं। नो, टू द पॉइंट बात करो, बात खत्म करो। Answer to the question carrying 3 marks may be from 50 to 75 words. वो बोल रहे हैं 3 मार्क्स वाले जो क्वेश्चन है उसके आंसर आप 50 टू 75 वर्ड्स में लिख सकते हो। 4 नंबर वाले जो क्वेश्चन है उनके आंसर तुम 150 वर्ड्स अराउंड लिख सकते हो और 6 नंबर वाले जो क्वेश्चन है उनके आंसर्स तुम 200 वर्ड्स अराउंड में लिख सकते हो। सारे क्वेश्चन एक साथ अटेम्प्ट करना ज़रूरी है। कहने का मतलब ये है कि अगर कोई सब पार्ट है या फिर कोई ऐसा क्वेश्चन है जो जिसमें ए मतलब ए बी ऐसे अलग अलग कुछ दिया हो तो उसमें ए बी ऐसे सीक्वेंस फॉलो करते हुए चलना, ये मत करना सिक्सटीन्थ का ए इधर लिखा हुआ है, सिक्सटीन्थ का बी उधर लिखा हुआ है, ऐसा नहीं चलेगा। ऐसे में मार्क्स कटने की उम्मीद ज़्यादा होती है, प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है, उम्मीद तो क्या ही रखोगे मार्क्स कटने की, ठीक है। तो यहाँ से फाइनली हमारा ये टेस्ट शुरू हो रहा है। टेस्ट क्या है, तो बेसिकली एक आपके लिए सहूलियत वाली चीज़ है, इसको हम सैम्पल पेपर भी नहीं बोलेंगे क्योंकि ये चैप्टर वाइज है, ठीक है। तो will call it full package series का ये वाला वीडियो शुरू हो रहा है, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन है एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन। ये आपके सामने क्वेश्चन लिखा हुआ है। मैं हमेशा जो क्वेश्चन पढ़ूंगी ना तो मैं यहाँ पे खड़ी होंगी और यहाँ से मैं रीड कर रही होंगी। तो जो भी स्टूडेंट्स चाहते हैं कि वो मेरे से पहले आंसर इसका खुद अटेम्प्ट करके देखे, वीडियो को पॉज कर लेना, खुद से रीड करना, जो तुम्हारे अकॉर्डिंग आंसर हो वो मार्क कर लेना, एंड then जब उसके बाद तुम वीडियो को पॉज से हटाओगे और मैं आंसर बताऊंगी तो वहाँ से अपना आंसर चेक कर लेना और तुम्हें पता चल जाएगा कितने पानी में तुम अभी हो, ठीक है। चलो, तो फर्स्ट क्वेश्चन है, as a foreign tourist visited India, he noticed that Indian markets, taste, trends and regulations were different from that of his country. Which feature of business environment is reflected here? Business environment has uncertainty, business environment is dynamic, business environment is a relative concept, all of the above. ये बोल रहे हैं कि एक फॉरेन भाई साहब, फॉरेनर भाई साहब इंडिया में आए, ठीक है। अब इंडिया में इन्होंने देखा कि यहाँ पे तो सब कुछ अलग है, वहाँ यहाँ तो हमारे यूएस जैसा कुछ नहीं होता, यहाँ तो खुले में आप आराम से अपनी वो नहीं कर सकते, बातचीत नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, चार चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, खुले में कोई भी गंद फेंक रहा है, कूड़ा करकट वो कर रखा है, बहुत सारी चीज़ें उसने ऐसे नोटिस करी इंडिया में, ठीक है। तो उसको ये रियलाइज हुआ कि this isn't like our nation, ये हमारे नेशन जैसी चीज़ नहीं हो रही है यहाँ पे। ये रियलाइज़ उसको जैसे ही हुआ तो यहाँ से हमें business environment के एक फीचर के बारे में पता चला। अब वो फीचर आपको पहचानना है क्या है। एक बाहर का इंसान है, इंडिया में आके इंडिया के लोगों के टेस्ट देख रहा है, उसके यहाँ पे ट्रेंड देख रहा है, सब कुछ नोटिस कर रहा है और ये रियलाइज़ कर रहा है कि उसकी कंट्री में तो ऐसा नहीं होता है। ये मेन बात है कि उसकी कंट्री में ऐसा नहीं होता है, इस कंट्री में ऐसा हो रहा है, और शायद हो सकता है वो किसी और कंट्री में जाए तो वहाँ पे कुछ और ही उसको देखने को मिले। तो यहाँ से हमें business environment का कौन सा फीचर पता चलता है?
कि business environment अनसर्टेनिटी रखता है, ऑब्वियसली वो तो रखता ही है, बट उसका इससे लेना देना कुछ नहीं है। डायनामिक है, बदलता रहता है, यहाँ पे बदलाव नहीं हो रहा, यहाँ पे नेशन वाइज जो बदलाव है उसके बारे में बात हो रही है, टाइम के वाइज नहीं हो रही। डायनामिक का मतलब है कि इस समय में ये हुआ करता था, इस समय ये होता है, इस समय में वो होगा, तो वो समय से रिलेट करता है, टाइम से रिलेट करता है। बट यहाँ पे बात हो रही है प्लेस के अकॉर्डिंग कि एक प्लेस पे चीज़ें डिफरेंट है, दूसरी प्लेस पे चीज़ें डिफरेंट है, तीसरी प्लेस पे ऑल टुगेदर चीज़ें डिफरेंट है। तो ये प्लेसेस से रिलेटेड है, डायनामिक टाइम से रिलेटेड होता है। जिन बच्चों को ये भी कंफ्यूजन है वो भी I hope clear हो गई। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या होगा? Business environment is a relative concept, मतलब हर प्लेस के अकॉर्डिंग चीजें डिफरेंट होंगी और डिफरेंटली वर्क करेंगी, तो business environment भी वहां का क्या होगा, डिफरेंट माना जाएगा। ओके, अंडरस्टूड? तो C will be the correct answer of this question. चलिए now let's move to the question number two. ये बोलता है dash assist in planning and helps in policy formation. Group dynamics, business environment, turn around management, none of the above. क्या चीज प्लानिंग में मदद करती है और साथ ही साथ पॉलिसी फॉर्मुलेशन में भी मदद करती है? पॉलिसी बनाने में मदद करेगी, प्लानिंग करने में मदद करेगी, बताइए क्या है वो चीज? Group dynamics, business environment, turn around management, none of the above. बोलिए। And the correct answer is business environment. Obviously जो चैप्टर पढ़ रहे हो उससे इतना तो लिंक कर ही सकते हो, बट हाँ ये अगर क्वेश्चन तुम्हारा आ जाता फाइनल में, मतलब फाइनल एग्जाम में, और वहां पे तुम्हें नहीं पता ये कौन से चैप्टर से रिलेट करता, तो हो सकता है थोड़ा सा तुम्हें वहां पे डाउट हो जाता। बट then तुम्हें ये समझने की जरूरत है, प्लानिंग हम किसके बेसिस पे करते हैं? जब हम प्लानिंग कर रहे होते हैं तो हम अपने आसपास चीजें देखते हैं ना, देखते हैं ना क्या चल रहा है, क्या हो सकता है। जैसे अगर मैं बोलूँ कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं, ठीक है, हमारे फ्रेंड्स का बन रहा है गोवा का प्लान। अब कोविड के केसेस ऑन डेली बेसिस बढ़ रहे हैं और हम बिना देखे गोवा का प्लान बना रहे हैं और हम ऐसे होटल्स में बुकिंग करा रहे हैं जहाँ पे कैंसिलेशन पे आपको जीरो रिफंड मिलेगा, तो तुम बेवकूफ़ी कर रहे हो भाई। तुम्हें समझ में आ रहा है कोविड केसेस आर इंक्रीजिंग, अब ऐसे में हो सकता है जिस टाइम तुम्हारा एक्चुअल प्लान है, फर्स्ट से मेरा दस दिन बाद प्लान है गोवा जाने का, तो दस दिन में तो पता नहीं कितने केसेस बढ़ जाए, हो सकता है दोबारा से गवर्नमेंट you know lockdown लगा दे, तो मैं कहाँ जा पाऊंगी गोवा, और फिर ऐसे में कैंसिलेशन पे भी मेरे को कुछ अमाउंट नहीं मिलेगा, मतलब मेरे पैसे तो डूब गए, ये तो बहुत बुरा हुआ। तो इसलिए आपको कोई भी प्लानिंग करनी होती है, आप अपने अराउंड देखते हैं, अपने आसपास देखते हैं क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है, उसके अकॉर्डिंग ही एक्ट करते हैं, ठीक है। चलिए, तो सेकंड का आंसर क्या हो गया, बी हो गया। Now let's move to third question. ये बोल रहे हैं identify the examples of changes in business environment that affects business enterprises. आपको यहाँ पे वो एग्जाम्पल आइडेंटिफाई करना है जिसमें ये दिखाया हुआ है कि business environment में अगर कोई भी चेंज होता है तो उसकी वजह से बिजनेस एंटरप्राइज में भी चेंज आता है।
क्या हुआ? बिजनेस एंटरप्राइज चेंजेस फेस कर रहा है। क्यों? क्योंकि उसके business environment में चेंज आया। और ये तो हम जानते ही हैं, जब भी business environment में कोई चेंज आता है तो उसका इम्पैक्ट कहीं ना कहीं बिजनेस एंटरप्राइज पे पड़ता ही पड़ता है, राइट right? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं। फर्स्ट है increase in taxes by government can make products expensive causing reduced demand. जब गवर्नमेंट टैक्सेस का अमाउंट इंक्रीज करती है तो प्रोडक्ट्स क्या हो जाते हैं? महंगे हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनकी डिमांड क्या होती है? डिक्रीज हो जाती है। इकोनॉमिक्स का ये तो बेसिक रूल पड़ा हुआ है ना, जब भी there will be increase in price the demand will go नीचे, है ना, एक्सेप्ट हमारे जो एक्सेप्शंस वहां पे दिए हुए हैं गिफन गुड्स और वो सब रहते हैं, उन सबको छोड़ के नॉर्मल uh, वो क्या बोलता है कि डिमांड अगर सॉरी uh, प्राइस अगर बढ़ रहा है तो डिमांड नीचे जाएगी, प्राइस अगर कम हो रहा है तो डिमांड ऊपर जाएगी, यही बोलता है नॉर्मल रूल। तो यहाँ पे अगर टैक्सेस की वजह से किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस इंक्रीज हो रहा है तो ऑब्वियसली उसकी डिमांड क्या होगी? डिक्रीज होगी। फिर एक change in taste and fashion में शिफ्ट डिमांड, लोगों के टेस्ट में चेंज आया जिसकी वजह से उनकी डिमांड चेंज हो गई। ऑब्वियसली पहले लोगों को क्रॉप टॉप्स पहनना पसंद था, अब नहीं पसंद है। पहले लोगों को प्लाजोज पहनना पसंद था, आज फ्लैट पैंट्स आ गई हैं उसके नाम पे। तो टेस्ट चेंज हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग क्या हो रहा है, चीज़ों की डिमांड चेंज हो रही है। टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट्स में रेंडर एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स ऑब्सलीट। भैया जितने टेक्नोलॉजिकल चेंजेस आए हैं जिसके अब उसके कारण जो पुराने सामान हम इस्तेमाल किया करते थे, पुराने टेक्निकल चीज़ें हम इस्तेमाल किया करते थे, आज की डेट में वो प्रोडक्ट क्या हो गए हैं, ऑब्सलीट हो गए हैं, उनका कोई यूजेज नहीं बचा, ठीक है। या चौथा ऑप्शन है ऑल ऑफ the above. अब आप मुझे यहाँ पे बताइए कौन सा चेंज एग्जाम्पल होगा आ, किसका, business environment के ऊपर, business environment के में चेंजेस आने की वजह से बिजनेस एंटरप्राइज पे चेंज आ रहा है, कौन सा वाला एग्जाम्पल होगा? ए, बी, सी या डी? तुम्हें ये पॉइंट्स दिख रहे हैं, इनमें से कोई भी पॉइंट तुम्हें ऐसा लगा कि गलत है? ऑब्वियसली नहीं, सारे पॉइंट सही हैं। एक में चेंज हो रहा है तो जिसकी वजह से दूसरे में चेंज हो रहा है, एक में चेंज आ रहा है दूसरे में चेंज आ रहा है, एक में चेंज आ रहा है दूसरे में चेंज आ रहा है और चेंजेस ला रहा है। तो यहाँ पे सारे चीज़ें चेंजेस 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 के बारे में बात करें तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? डी होगा कि भैया ये सारे ही एग्जाम्पल्स बन सकते हैं इस कॉन्सेप्ट के, ठीक है। तो D will be the correct answer of question number three. चलिए let's move to question number four. ये बोल रहा है business environment is dash as it consist of inter related factors affecting business enterprises at the same time. Business environment dash है, ठीक है, क्योंकि ये कंसिस्ट करता है बहुत सारे इंटर रिलेटेड फैक्टर्स से जो कि बिजनेस एंटरप्राइज को अफेक्ट करते हैं सेम समय पे। Simple, dynamic, complex, either A और सी। बताओ business environment क्या है? Is it a simple thing और या डायनामिक है या कॉम्प्लेक्स है? आगे का सेंटेंस पढ़ना, सिर्फ इतना मत जज कर लेना, आगे का सेंटेंस पढ़ना। वो क्या बोल रहे हैं कि इसमें बहुत सारे इंटर रिलेटेड फैक्टर्स होते हैं जिसमें बिजनेस एंटरप्राइज इफेक्ट होता है, वो भी सेम समय पे।
तो मतलब ये क्या है, एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स चीज़ है। सो आंसर क्या हो जाएगा, business environment is very complex, उसको समझना इतना ज़्यादा भी सिंपल या इजी नहीं है, ठीक है। चलिए let's move to question number 5। ये बोल रहा है which of the following option correctly describes the difference between specific and general forces of the business environment. मैंने आपको बताया था कि business environment दो पार्ट्स में बाइफर्केटेड होता है, वन होता है जनरल और अनदर वन is specific, ठीक है। एक होता है जनरल, एक होता है स्पेसिफिक। अब यहाँ पे आपको इसके बेसिस पे आंसर करना है कि कौन सा जनरल कौन सा स्पेसिफिक, किसका एक्सप्लेनेशन सही दिया हुआ है। फर्स्ट वाले में क्या बोल रहा है समझ लो, ये बोल रहे हैं specific forces affect the individual enterprises. जो स्पेसिफिक फोर्सेस होती हैं वो इंडिविजुअल एंटरप्राइजेस को हिट करती हैं डायरेक्टली, वेयरएज जो जनरल फोर्सेस होती हैं वो इनडायरेक्टली इफेक्ट करती हैं, ठीक है। सेकेंड है general forces have direct impact on individual enterprise, whereas specific forces का इनडायरेक्ट होता है। जो ऊपर बोली गई है ना बात, उसका जस्ट उल्टा सेकंड में बोला गया है। थर्ड में बोल रहे हैं specific forces does not affect an enterprise at all. ये जितने भी वर्ड्स ऐसे हैं ना भारी भरकम वाले, दिखने में जो बहुत ही सिंपल साउंड करते हैं, उन पे नजर रखना, ठीक है। ये बोल रहे हैं स्पेसिफिक फोर्सेस तो एंटरप्राइज को अफेक्ट करता ही नहीं है, जबकि जनरल फोर्सेस जो है वो डायरेक्टली अफेक्ट करता है ऑल बिजनेस एंटरप्राइजेस को, या नन ऑफ the above. बताओ बताओ स्पेसिफिक, स्पेसिफिक फोर्सेस कैसे हिट करती है और जनरल फोर्सेस कैसे हिट करती है। स्पेसिफिक नाम से समझ में आ रहा है कि ये स्पेसिफिकली हिट करेंगे, और जनरल मतलब इन जनरल वाली है, सबको एक समान तरीके से हिट करेंगे। तो फर्स्ट वाला जो एक्सप्लेनेशन है वो बिल्कुल करेक्ट है कि स्पेसिफिक फोर्सेस इंडिविजुअल को एग्जैक्टली डायरेक्ट वे में हिट करने वाली होती हैं, वेयरएज जनरल जो होती हैं वो इनडायरेक्ट वे में हिट करती है। सो इसका राइट आंसर होगा ए। ओके, मैं ये सब रिमूव कर देती हूँ। Now see it. कोई भी क्वेश्चन को आंसर करने से पहले ना उसको एक बार इंटरप्रेट करके देख लेना कि वो एग्जैक्टली किस वे में बात कर रहा है और बोलना क्या चाह रहा है। और जितने भी ऐसे वर्ड्स होते हैं ना उनको प्लीज स्किप मत करना, पढ़ते पढ़ते हवा में मत उड़ा देना, ध्यान से पढ़ना, क्योंकि यहाँ पे आपको क्वेश्चन समझ नहीं आया तो पूरा एक नंबर ही चला जाएगा। सब्जेक्टिव में चलो फिर भी तुम आगे पीछे का कुछ लिख दोगे तो थोड़ा बहुत मार्क्स मिल जाएगा, यहाँ पे उसका स्कोप नहीं है। इसलिए मैं हमेशा बोलती हूँ एमसीक्यू कंपेरेटिवली डिफिकल्ट होता है, क्योंकि इसमें मेहनत तो पूरी लगती है। इसमें आपने कितना याद किया हुआ है, कितना सब समझा हुआ है, कॉन्सेप्ट क्लैरिटी है कि नहीं है, वो सारा चेक हो जाता है, लेकिन रिवॉर्ड में सिर्फ एक ही नंबर मिलता है, तो इसलिए थोड़ा सा अच्छे से। ओके, सिक्स्थ क्वेश्चन है, obstacles to privatization are opposition by labourers, problem of financing, political pressure, all of these. Privatization का ऑब्स्टिकल क्या है? मतलब प्राइवेटाइजेशन का मतलब होता है ज्यादातर प्राइवेट बॉडीज काम कर रही हैं कंट्री में, मतलब मैक्सिमम काम प्राइवेट बॉडीज द्वारा किया जा रहा है। अब इसको Uh, इसके लिए एक हिंड्रेंस क्या होगी, इसको रोकने की एक चीज़ क्या होगी, मतलब इसको आगे बढ़ने से जो रोक रहा है वो कौन सा फैक्टर है, वो क्या चीज़ है। पहला बोलते हैं लेबरर्स द्वारा ऑपोजिशन, दूसरा है फाइनेंसिंग की प्रॉब्लम, तीसरा है political pressure. Obviously political pressure ऐसे कि देखो अगर पॉलिटिशियन कोई काम कराएँगे, ठीक है, तो जेबें उनकी भरेंगी, बट वही काम अगर प्राइवेट बॉडी से होगा तो उनकी जेबें भरेंगे, लेकिन इनडायरेक्ट वे में कि प्राइवेट बॉडीज़ को तुम कैसे टेंडर देते हो वो सब कहीं ना कहीं पॉलिटिशियंस की जेब भरते हैं, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा मेहनत हो गई ना, एक में उनको डायरेक्टली मिल रहा है, दूसरे में उनको मेहनत करके मिल रहा है, तो वो ऑब्वियसली उस चीज़ को पसंद नहीं करेंगे। और लास्ट है ऑल ऑफ these, मतलब सब। बताओ क्या होगा इसका correct answer. And the correct answer is all of these. ये सारे के सारे कहीं ना कहीं प्राइवेटाइजेशन के लिए ऑब्स्टिकल्स हैं। चलिए सेवेंथ क्वेश्चन। ओके, इस डेट को कोई कैसे ही भूल सकता है? डीमोनेटाइजेशन मोदी जी ने कौन सी डेट को लाई थी? I remember ये उस डेट को आई थी जब हम सब कोचिंग पढ़ रहे थे, like we had a group of ten people, हम सब कोचिंग क्लास में थे, हम जस्ट you know free होके घर गए थे, मतलब घर जाने से पहले हमारा एक अड्डा हुआ करता था, वहाँ पे हम खा पी रहे थे और हमारा एक दोस्त पहले ही घर पहुँच गया था, तो उसने वहाँ से हम सबको कॉल करके बताया कि अरे do you people know कि पाँच सौ हज़ार के नोट बंद हो गए, और हमें लगा क्या बकवास कर रहा है ये, मतलब इसको you know इसके दिमाग पे असर हो गया है, कुछ भी बोल रहा है, ऐसा कुछ हो ही नहीं सकता। और जब हम खुद घर गए और हमने ये न्यूज़ चेक करी तो we started discussing, like हमने एक दूसरे को ऐसे फ़ोन लगाया ना, मतलब ऐसा हो रहा था जैसे पता नहीं हमारा कितना काला धन जमा हुआ पड़ा था जो हमें साइड करना था, इतनी इतनी डिस्कशन हुई हम दोस्तों के बीच में। तो इस दिन को मैं तो कभी नहीं भूल सकती। I don't know आप लोगों को कितना याद है और आपको ये किस तरह से इम्पैक्ट किया। जिन लोगों ने ऑब्वियसली बेयर किया, जिन लोगों ने लाइंस में लग लग के बैंक की अपने नोट्स वगैरह एक्सचेंज करवाए, सब किया, उनको याद होगा प्रीटी श्योर, लेकिन बात की सब जो घर पे ही थे उनको तो I don't know याद होगा कि नहीं होगा। It's 13 November 2016, 8 November 2016, 18 November 2016 या 8 अक्टूबर 2016। एक ऑप्शन तुम्हारा खत्म कर देती हूँ, it was November only, और 2016 भी था, तो तीन ऑप्शन में से पहचानो कौन सा था। And the correct answer is 8th November 2016. अभी एक आध दिन पहले ही इसकी एनिवर्सरी मनाई गई है। मतलब, इंस्टाग्राम मैंने खोला तो उसमें मीम्स ऐसे आ रहे थे कि डिमोनेटाइजेशन की चलिए एनिवर्सरी, एनिवर्सरी मनाते हैं, तो वो एनिवर्सरी मना रहे थे। तो इससे भी मतलब थोड़ा बहुत तो सोशल मीडिया से भी हमें कहीं ना कहीं you know कुछ कुछ चीज़ें पता चल जाती हैं। चलिए एट्थ क्वेश्चन है, demand for LED TVs are increasing day by day, thus TV manufacturers have started making LED TVs instead of LCD. Identify the significance of business environment being portrayed in the given case.
लोगों में आजकल एलईडी टीवी की बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ गई है, जिसके कारण जो मैन्युफैक्चरर्स थे, जो असेंबल करने वाले लोग थे, उन्होंने एलईडी टीवी बनाना बंद कर दिया है, सॉरी एलसीडी टीवी बनाना बंद कर दिया है, क्योंकि एलईडी टीवी की डिमांड बढ़ गई है। ये business environment के बारे में क्या चीज़ बताते हैं कि it helps in tapping useful resources, helps the firm to identify threats and early warning signals, helps in coping with rapid changes, all of the above. Companies को पता लगा कि एलईडी टीवी की डिमांड बढ़ गई है, जिसके कारण एलसीडी टीवी नहीं बिक पा रहे हैं, तो उन्होंने एलईडी टीवी बनाना शुरू कर दिया। तो इससे हमें क्या पता चलता है business environment के बारे में, उसके सिग्निफिकेंस के बारे में। business environment के कुछ फीचर्स हैं, कुछ सिग्निफिकेंस है। ये चैप्टर बहुत ईजी है, मैं एक्सपेक्ट करती हूँ हर स्टूडेंट इस चैप्टर से जितने भी क्वेश्चन आएंगे उनको बहुत अच्छे तरह से अटेम्प्ट करके आएंगे और पूरे पूरे मार्क्स लेके आएंगे। चलिए बताइए, helps in tapping useful resources, helps the firm to identify threats and early warning signals, helps in coping with rapid changes, या फिर all of the above. And the correct answer is helps in coping up with the rapid changes. क्यों? क्योंकि देखो चेंज आ रहा है, टेस्ट में चेंज आ रहा है, जिसकी वजह से डिमांड में चेंज आ रहा है, जिसकी वजह से लोगों ने अपने यहाँ पे बनाना अलग अलग चीज़ें शुरू कर दिया है। तो ये आपको बदलते समय के साथ बदलाव लाने के लिए बोल रहा है। So C will be the correct answer. चलिए नाइन्थ क्वेश्चन है, nothing can be said with certainty about the factors of business environment. Why? Business environment के बारे में कुछ भी सर्टेनिटी मतलब बिल्कुल ऐसे श्योर होके नहीं बोला जा सकता। क्यों? Business environment is simple because business environment dynamic है, business environment is certain, business environment is inter related. बताइए, एक तो चीज़ ही यहाँ पे गलत दी हुई है, दो चीज़ें एक्चुअली यहाँ पे गलत दी हुई हैं। business environment के बारे में कुछ भी श्योर श्योर वे में नहीं बोला जा सकता है। चार ऑप्शन में से दो ऑप्शन तो क्लियरली गलत है कि business environment सिंपल है। कहाँ से सिंपल है business environment? कभी देखा business environment को सिंपल होते हुए? It's a complex thing. उसके बाद business environment सर्टेन है। कैसे सर्टेन है भैया? आप कल क्या होने वाला है कैसे बता सकते हैं? तो ये सर्टेन हुआ कैसे? तो ये ऑप्शन ही गलत है, इनके बारे में बात ही नहीं हो सकती। अब आपकी बात होगी इन दोनों के बेसिस पे, तो आपको पहचाना बहुत ज़्यादा सिंपल हो जाएगा। मैंने आपके लिए फिफ्टी फिफ्टी की चॉइस कर दी है। बताइए बी या डी, क्या होगा आपका करेक्ट आंसर? बी या डी क्या होगा आपका correct answer? And the correct answer is B, क्योंकि डायनामिक है business environment हमारा, डायनामिक है, बदलता रहता है बदलते समय के साथ। That's why we can not say कि भैया कुछ भी सर्टेन है, कुछ भी श्योर श्योर है। Okay, tenth question, which of the following is not a challenge faced by business due to LPG policy changes?
Which of the following is not a challenge? इनमें से कौन से वाला चैलेंज नहीं है जो कि बिजनेस द्वारा फेस किया गया है एलपीजी पॉलिसी चेंजेस की वजह से? <coughs> Excuse me, LPG policy changes कौन से थे? लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, है ना। ये लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, तो talking about liberalisation, privatisation and globalisation. ये पॉलिसी चेंजेस आए थे तो इसकी वजह से बिजनेसेस को कौन कौन से चैलेंज फेस नहीं करने पड़े थे। फर्स्ट है इंक्रीजिंग कंपटीशन, नहीं वाला क्वेश्चन है, ध्यान रखना, मैंने हाईलाइट भी किया है। अगर ऐसा क्वेश्चन तुम्हें भी आता है ना तो पेंसिल से हाईलाइट कर लेना कि नहीं के बारे में बात कर रहे हैं। इंक्रीजिंग कंपटीशन, इसकी वजह से कंपटीशन इंक्रीज हुआ। Rapid changes in technological environment, technological environment में बहुत बहुत जल्दी जल्दी चेंजेस आए। Lesser need for developing human resources, human resources को डेवलप करने की नीड बहुत कम हो गई। नन ऑफ the above. बहुत ही सिंपल, बहुत ही सरल आंसर है इसका, और सरल सा ही क्वेश्चन था ये, सिंपल क्वेश्चन था जिन लोगों को हिंदी समझ में नहीं आती उनके लिए। And the correct answer is C, lesser need for developing human resource. कैसे भाई, कहाँ से लिंक है? एलपीजी, ह्यूमन रिसोर्स, कहाँ कहाँ कनेक्शन बैठ रहे हैं? और क्यों हम उनकी डेवलपमेंट कम कराएंगे? ह्यूमन रिसोर्स की डेवलपमेंट कम करा दो ताकि वो डल बन जाए, ताकि वो नालायक बन जाए, और फिर तुम देश चला लोगे। वाह, फिर तुम्हें पता नहीं एलपीजी कितने ऐसे बार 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 लाने पड़ेंगे, ठीक है, जिसके लिए हम रेडी भी नहीं है। So C is the correct answer. Now let's move to question number 11। ये क्या बोलता है देख लेते हैं। ये क्वेश्चन बोल रहा है which dimension of business environment requires putting a statutory warning on the packets of tobacco products. Tobacco products I hope आप लोगों ने खुद ने कभी कंज्यूम नहीं किए, लेकिन मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि जैसे सिगरेट्स वगैरह आते हैं, इसके ऊपर यूजुअली एक स्टेट्यूटरी वार्निंग लिखी होती है दैट अगर आप ये कंज्यूम करेंगे तो आपके लंग्स सड़ सकते हैं, तो आप अपने खुद के रिस्क पे आप इसे कंज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। तो अब आप सोचिए, यूजुअली जब किसी भी प्रोडक्ट की मार्केटिंग होती है तो हम कुछ अच्छा अच्छा उसके बारे में लिखते हैं, लाइक ये शैम्पू खरीदिए, इस शैम्पू में ये है, ये आ, वो खरीदिए, वॉच खरीदिए, ये दूसरों से इस तरह से डिफरेंट है। लेकिन एक चीज़ आपको बेचनी भी है और उसकी मार्केटिंग में आप नेगेटिव बात लिख रहे हो कि भाई इससे तुम्हारे लंग्स सड़ सकते हैं, तो ऐसे में ऐसा आप क्यों कर रहे हो, ये किस वजह से आप कर रहे हो वो बताइए। कौन सी ऐसी आपके ऊपर रिक्वायरमेंट थी, ऑब्लिगेशन थी जो आपको ऐसा टोबैको के ऊपर, टोबैको प्रोडक्ट्स के ऊपर लिखना पड़ा? Technological environment, economic environment, legal environment, all of the above. इनमें से कौन से वाली एनवायरनमेंट से इन्फ्लुएंस था और कौन सी ऐसी रिक्वायरमेंट थी जिसके चलते हुए आपको ऐसा बेकार चीज़ अपने प्रोडक्ट के ऊपर लिखना पड़ा, जो कि एक्चुअली सच है बट बेकार तो है, दैट्स अ नेगेटिव थिंग। अगर मान लीजिए कोई बहुत ज़्यादा सीरियसली उस चीज़ को पढ़ ले और ले ले तो वो नहीं कंज्यूम करेगा उस प्रोडक्ट को।
पर फिर भी मार्केटर्स ऐसा करते हैं, उनको ऐसी चीज़ लिखनी पड़ती है। वाई? सिंपल सा आंसर है लीगल एनवायरनमेंट के चलते हुए। अगर आपके देश में ये लॉ बना हुआ है कि टोबैको प्रोडक्ट्स बेचते हुए आपको ऐसी वार्निंग देनी होगी, तो अगर आप नहीं देंगे तो आप ही जेल चले जाएंगे। इसलिए लीगल एनवायरनमेंट के चलते हुए आपको ये चीज़ करनी पड़ती है। चलिए twelfth question, Which dimension of business environment is concerned with improvement and innovations which provides new ways of producing goods and services? Technological environment, economic environment, legal environment, none of the above. They are saying business environment का कौन सा वाला डायमेंशन, क्योंकि business environment के हमने बहुत सारे डायमेंशंस देखे हैं, राइट? वो कंसर्न करता है इम्प्रूवमेंट्स और इनोवेशन से। जिससे पहले एप्पल सिक्स था, फिर सेवन आया, फिर एट आया, फिर नाइन आया, फिर टेन आया, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन आ चुका है, राइट? और अगले साल फिफ्टीन भी आ जाएगा। हर एप्पल प्रोडक्ट में नई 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 इंप्रूवमेंट्स हो रही हैं, कुछ ना कुछ डिफरेंट आ रहा है, फीचर्स इंक्रीज हो रहे हैं, कैमरा क्वालिटी इंप्रूव हो रही है, एक की जगह दो, दो की जगह तीन, इतने इतने कैमराज आ रहे हैं और नियर फ्यूचर में हो सकता है चार पांच कैमराज आने लग जाए। फ्रंट कैमरा इज वेरी हाई, मतलब अच्छे रेजोल्यूशन का है, और भी दस चीज़ें ऐड ऑन हो रही हैं। तो ये सारी इंप्रूवमेंट्स जो इनोवेशंस हो रही हैं वो कौन से वाले एनवायरनमेंट से रिलेटेड है? Is it related to technological environment, economic environment, legal environment या none of the above? And the correct answer of this question is technological environment. चलिए question number thirteen. Trends refer to changes and inclination towards new products and services. This statement describes significant effect of which environment on business? Economic environment, social environment, political environment, none of the above. Trends refer to changes and inclination towards new products and services. Trends का मतलब होता है आप नए सर्विसेज और प्रोडक्ट्स की तरफ टिल्टेशन शो करते हैं, मतलब आज तुम्हें कुछ और पसंद था, कल तुम्हें कुछ और पसंद होगा। तो ये क्या है? ये आपको कौन से एनवायरनमेंट के बारे में एक सिग्निफिकेंट इफेक्ट बताती है? Economic environment, social, political, none of the above. बोलिए। And the correct answer is social environment, क्योंकि ट्रेंड्स में चेंजेस आना किससे रिलेटेड होता है? लोगों से रिलेटेड होता है। लोगों को पहले वो चीज़ पसंद थी, लोगों को अब वो चीज़ पसंद नहीं है, तो लोग जहाँ आ जाते हैं वो कौन सा एनवायरनमेंट हो जाता है? सोशल एनवायरनमेंट हो जाता है। चलिए fourteenth question, which of the following statements regarding privatization is correct? Privatization के बारे में इनमें से कौन से वाली स्टेटमेंट करेक्ट है? प्राइवेटाइजेशन समझते हैं ना आप लोग, अभी मतलब नहीं बताऊंगी वरना आंसर मुंह से निकल जाएगा, अभी पहले पढ़ लेते हैं। Privatization is panacea for all economic problems. Privatization always leads to attaining social and economic efficiency. Privatization may result in unbalanced development of industries in the country. None of the above. आपको बताना है इनमें से कौन से वाली स्टेटमेंट प्राइवेटाइजेशन के बारे में सही है, बताइए। प्राइवेटाइजेशन जड़ है सारी इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स की। प्राइवेटाइजेशन सोशल और इकोनॉमिक एफिशिएंसी में लीड करती है। प्राइवेटाइजेशन की वजह से अनबैलेंस डेवलपमेंट होती है, या none of the above.
And the correct answer of this question is C, privatization unbalanced development कराती है। कैसे? देखो जो गवर्नमेंट होती है उसका तो ये होता है कि भैया हर एरिया को हमें अच्छे से डेवलप कराना है, राइट। हर एरिया की मतलब गवर्नमेंट यहाँ पे कभी भी वो नहीं करती, बाइफिकेशन नहीं करती या बायसनेस नहीं लाती कि भैया मुझे ये रीजन ज़्यादा पसंद है, यहाँ पे मेरा ज़्यादा फायदा हो रहा है, हम यहाँ पे इंडस्ट्री खोलेंगे। नहीं, दिल नेवर do it. वो हर एरिया का एक तरह से विकास करना चाहती है, डेवलपमेंट करना चाहती है। लेकिन when it comes to private bodies, private bodies अपनी इंडस्ट्रीज वहाँ सेट करेंगे जहाँ पे उनको सबसे ज़्यादा क्या हो रहा होगा, फायदा हो रहा होगा। अब ऐसे में हो सकता है उन्हें इस एरिया में बिल्कुल भी फायदा ना हो। गवर्नमेंट इंडस्ट्री, गवर्नमेंट कभी भी नहीं सोचेगी कि मुझे इस एरिया में नहीं खोलना जस्ट because मुझे वहाँ पे फायदा कम होगा, नहीं, वो लोगों के बारे में पहले सोचेगी। लेकिन प्राइवेट बॉडीज ये सोचेंगे कि हाँ यहाँ पे अगर मैंने इंडस्ट्री लगाई तो मुझे कोई फायदा नहीं होगा, तो मैं यहाँ पे इंडस्ट्री नहीं लगाएगी, जिसकी वजह से पूरा रीजन तो ग्रो करेगा लेकिन ये वाला पार्ट ग्रो नहीं करेगा। तो इससे क्या होगा, अनबैलेंस डेवलपमेंट होगी इंडस्ट्री की, ठीक है, कंट्री में। So C will be the correct answer. Now let's move to question number 15. ये पूरा है Just after declaration of Lok Sabha elections 2009 results, the Bombay Stock Exchange price index rose by 2100 points in a day. This statement signifies the effect of which environment? Technological environment, political environment, legal environment या फिर economic environment? मैंने बोला था ना ये चैप्टर ही रिलेट करता है इस पूरे डायमेंशन वाली चीज़ से, तो इसमें काफ़ी सारे केस बेस्ड क्वेश्चंस होंगे और आप देख ही रहे हैं कितने सारे हैं। मैक्सिमम प्रैक्टिस करके जाना, इस चैप्टर का एक भी क्वेश्चन गलत हुआ ना मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगी। चलो, just after declaration of Lok Sabha elections, 2009 के जो लोकसभा इलेक्शंस हुए थे उसका जब रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का जो प्राइस इंडेक्स का जो वो था वो रोज मतलब इंक्रीज हुआ 2100 पॉइंट से एक दिन में। ये स्टेटमेंट क्या सिग्निफाई करता है हमारे एनवायरनमेंट के बारे में? किस चेंज की वजह से एकदम से हमें उतार चढ़ाव देखने को मिला बीएसई इंडेक्स में? बीएसई का इंडेक्स कौन सा होता है वैसे? निफ्टी, सेंसेक्स, ये भी बताना मुझे कमेंट सेक्शन में। निफ्टी या सेंसेक्स, बीएसई का इंडेक्स क्या किस नाम से जाना जा, जाता है बताइए? कौन से वाला फैक्टर है, कौन सी वाली चीज वो हो रही है? And the correct answer is political environment. क्यों? क्योंकि लोकसभा इलेक्शंस के बारे में लिखा हुआ है, गवर्नमेंट से रिलेटेड है, गवर्नमेंट के पॉलिटिकल पार्टी से रिलेटेड है, तो कौन सा एनवायरनमेंट इन्फ्लुएंस हो रहा है? पॉलिटिकल एनवायरनमेंट इन्फ्लुएंस हो रहा है। Okay, now we are on sixteenth question. ये सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन। क्या बोलता है उससे पहले एनालाइज करो इस पिक्चर को।
ओके, आई होप आपने ये पिक्चर को एनालाइज कर लिया है, ठीक है। अगर आपने देखा हो सैम्पल पेपर CBSE का, तो इतनी सी फोटो सेम उसमें इस्तेमाल की गई थी और उसके बेसिस पे एक क्वेश्चन पूछा हुआ था। अब यहाँ पे भी ये जो है ना, ये सारी पिक्चर्स को हम तब तक एनालाइज नहीं कर सकते जब तक हम इस चीज़ को नहीं एनालाइज करें। यहाँ एक सेंटेंस लिखा हुआ है जो कि माइट भी आपके फाइनल पेपर में ना लिखा हो, वहाँ पे सिर्फ पिक्चर दी होगी। यहाँ जो सेंटेंस लिखा हुआ है बुक में उसको ध्यान देना, इसमें लिखा हुआ है impact of shifts with the presence of women in the workforce. मतलब वर्कफोर्स में वुमेन्स जो आई उसकी वजह से किस किस चीज़ पे फर्क आना शुरू हुआ वो बताया हुआ है। अब देखो, पहले क्या होता था, औरतें घर बैठती थी, घर बैठ के काम करती थी, फिर उन्होंने बाहर आना शुरू कर दिया, बाहर आके काम करना शुरू कर दिया, राइट। अब जब वो बाहर आई हैं तो सिर्फ एक चेंज नहीं हुआ ना, इसकी वजह से बहुत सारी चीज़ों में चेंज आएगा। जैसे कि पहला एग्जाम्पल दिया हुआ है फैशन इंडस्ट्री में। पहले औरतें जब घर रहती थी तो वो कंफर्टेबल कपड़े पहनना चाहती हैं, सूट्स साड़ीज़ पहनना चाहती हैं। I know अभी आपको लग रहा होगा ये कंफर्टेबल होते हैं, बट औरतों से जाके पूछिए उन्हें सूट साड़ीज़ ही कंफर्टेबल लगते हैं। जो औरतें हमेशा से साड़ी पहनती आई हुई हैं उनको अगर कभी सूट पहना दो उसको उनमें अनकंफर्टेबल लगने लग जाता है, एंड वाइस वर्सा, ठीक है। तो सूट साड़ीज़ में कंफर्टेबल होती थी, लेकिन क्योंकि अब वो वर्कफोर्स बन के ऑफिसेज में आ रही हैं तो दे कांट वेयर सूट्स और साड़ीज़ ऑल द टाइम। कभी कभी उन्हें फॉर्मल कपड़े भी पहनने पड़ेंगे, फॉर्मल सूट्स भी पहनने पड़ेंगे। तो पहला चेंज आया फैशन इंडस्ट्री में कि ज़्यादा फॉर्मल वेयर पे चीज़ें जाने लग गई, क्योंकि अब उन्हें ऑफिस जाना होता है तो दे कांट वेयर चमकीले वाली ड्रेस। कभी मतलब ऐसा तुमने देखा है किसी ऑफिस में तुम गए और वहाँ पे फर्श से तुम बैंक वैंक तो गए होगे कभी पापा मम्मी के साथ, कभी ऐसा देखा है कोई औरत बहुत ज़्यादा ऐसे चमकीले कपड़े पहन के आई है, सिप्पी सितारे वाले, और तुम उसे देख रहे हो कि यार ये ऑफिस में इतना तैयार होके आई है? नहीं देखा होगा ना। क्यों नहीं देखा? क्योंकि भाई वो वहाँ पे काम करने आई है, वहाँ पे वो हमेशा सिंपल कपड़े पहनेगी। कोई किसी भी लेवल पे क्यों ना हो, हमेशा सिंपल कपड़े पहनते हैं, ठीक है। तो फैशन इंडस्ट्री में चेंज आ रहा है। सेकंड है electronic gadgets increase in demands. अब भाई देखो, पहले सिर्फ आदमी काम करते थे तो आदमियों को पीसी वगैरह चाहिए होता था, अब औरतों ने भी काम करना शुरू कर दिया, वो भी पीसी मांगेंगे, वो भी बोलेंगे हमें मैक चाहिए, हमें ये चाहिए, हमें वो चाहिए। तो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट जितने भी हैं उनकी डिमांड क्या हो गई है, इंक्रीज हो गई है। फूड हैबिट्स, अब देखो औरतें पहले घर में रहती थी, खाना ही बनाती थी सिर्फ, है ना, बच्चे संभालती थी, खाना बनाती थी, घर का ध्यान रखती थी। अब क्योंकि वो भी ऑफिस जाने लग गई हैं, बंदा भी ऑफिस जाएगा, औरत भी ऑफिस जाएगी, खाना क्या खाएंगे? वो फास्ट फूड वाला, मतलब कि जल्दी बनने वाला, पाँच मिनट में कुक होने वाला, फूड पैकेज फूड जो आता है, मतलब आधे से ज़्यादा वो वो होता है, बना होता है, उसको बस हल्का फुल्का कुछ कुछ करना होता है और वो फाइनल प्रोडक्ट में चेंज हो जाता है। तो ऐसे वाले प्रोडक्ट्स की भी क्या हो गई, डिमांड इंक्रीज हो गई, just because the person who use to make खाना पहले, अब वो भी काम करने बाहर जा रहा है।
Cosmetic industry increase in demand. भाई कल ही like I was in Delhi और I saw वहाँ पे जितनी भी लड़कियाँ थी ना, मतलब मेट्रो मेट्रो वाले उस पे थी मैं, स्टेशन पे थी, I I wasn't using it but then I saw many people, जितनी भी लड़कियाँ थी ऐसे मेकअप थोपा हुआ था ना उन्होंने ऊपर से नीचे तक, मतलब हर बंदी दिल्ली में जो काम कर रही है उनके लिए ऑब्लिगेटरी है ही। पहले मेरी कज़न करती थी तो मुझे लगता था यार ये ऑफिस इतना तैयार होके जाती है, लाइक हम अगर एमबी की बात करें तो हम टीचर्स बहुत ज़्यादा टचअप वचअप नहीं करते हैं, बहुत ज़्यादा मेकअप इस्तेमाल नहीं करते, एक दो ही टीचर करते होंगे, उसके अलावा नहीं करते, which is come naturally right. But मेरी कज़न बहुत ज़्यादा मेकअप थोप के जाया करती थी, I used to be like इतना मेकअप तो मैं पार्टी में करूँ यार, लाइक सीरियसली। बट वहाँ पे तो it's very normal, the every other girl was wearing makeup, वो भी अच्छा खासा बड़ा बड़ा। कल एक लड़की देखी वो तो ऐसे बिल्कुल वाइट वाइट और ऐसे कलरफुल वो बना के चीक्स वगैरह पता नहीं क्या क्या मेकअप किया होता उसने अजीब सा। सो, वहाँ पे कॉस्मेटिक इंडस्ट्री की भी क्या होती है, प्रोडक्ट्स की डिमांड इंक्रीज हो जाती है, बिकॉज लोग को लगता है कि भैया अगर तुम्हें जाना ही है ऑफिस जा, मतलब सब लोग इतना तैयार होके आ रहे हैं तो तुम भी तैयार होके आओ, तो औरतों ने मेकअप भी खरीदना शुरू कर दिया और ज़्यादा उसकी डिमांड इंप्रूव हो गई, इंक्रीज हो गई। सो, आप देख रहे हैं औरत ने काम करना शुरू किया, ऑफिस जाना शुरू किया, तो उसकी वजह से फैशन में चेंज आया, फैशन इंडस्ट्री में, इलेक्ट्रॉनिक उसमें गैजेट्स में चेंज आया, फूड हैबिट्स में चेंजेस आए, एंड देन कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में चेंज आया। अगर ये देखें अल्टीमेटली तो ये सारे चेंजेस किस उसमें आ रहे हैं, मतलब टेक्नोलॉजिकल फैक्टर में आएंगे, लीगल एनवायरनमेंट में आएंगे, सोशल फैक्टर में आएंगे या इकोनॉमिक फैक्टर में आएंगे। Actually don't take it this way. Okay, इसमें सिर्फ एक ही क्वेश्चन पूछा हुआ है, पहले मैं एक क्वेश्चन तुमसे पूछ लेती हूँ। पहले तो मुझे ये बताओ कि ये जितने भी चेंजेस आ रहे हैं ये एक चेंज की वजह से आ रहे हैं, वो कौन सा चेंज है? ये सारे चेंजेस जो आ रहे हैं वो एक ही चेंज की वजह से आ रहे हैं, वो कौन सा चेंज है बताओ? इस चेंज की वजह से कि औरत ने काम पे जाना शुरू कर दिया, औरत ने काम पे जाना शुरू किया, ये कौन से एनवायरनमेंट में चेंज आया है तुम्हारे, कौन सा एनवायरनमेंट है ये? This is social environment. Social environment में चेंज आया जिसकी वजह से ये सारे रिलेटेड चेंजेस आए। अब इन रिलेटेड चेंजेस में से एक क्वेश्चन पूछा हुआ है, which change in business environment led to fashion industry shift towards formal wear. Formal wear पे शिफ्ट हुआ आ, हमारा फैशन इंडस्ट्री, ये कौन से business environment का चेंज कंसिडर किया जाएगा? टेक्नोलॉजिकल, लीगल, सोशल या इकोनॉमिक? लोगों की हैबिट्स बदल रही हैं, लोगों के टेस्ट बदल रहे हैं। जो इसका आंसर होगा वही इसका आंसर होगा। फूड हैबिट्स बदल रहे हैं, कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में डिमांड चेंज हो रही है, ये तीनों के आंसर सेम होंगे, बस इसका आंसर डिफरेंट होगा।
कौन सा है ये? लोगों में चेंज आना। लोग किससे रिलेटेड होते हैं? सोसाइटी से। सोसाइटी किससे रिलेटेड होती है? सोशल एनवायरनमेंट से। तो ये जितने भी चेंजेस आ रहे हैं सोशल एनवायरनमेंट में चेंज के कारण आ रहे हैं। औरत ने वर्कफोर्स ज्वाइन कर ली, सोशल चेंज। औरतों के फैशन इंडस्ट्री में चेंज ला दिया औरतों ने, अगेन क्या है? लोग हैं, औरतों की बात हो रही है, पीपल रिलेटेड है, सोशल चेंज। लोगों की कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में चेंजेस आने शुरू कर दिए, अगेन क्या है? लोगों से रिलेटेड है, तो क्या है? Social change. Food products, food items की डिमांड इंक्रीज डिक्रीज होने लगी है, कौन सा चेंज है? सोशल है। बस यहाँ टेक्नोलॉजिकल चेंज आ जाएगा, बट ये टेक्नोलॉजिकल चेंज आया है because of social change. ये इंटर रिलेटेड वाला पॉइंट हो जाएगा कि एक चीज़ पे चेंज आता है तो दूसरी चीज़ में वो कन्वर्ट कर देता है, दूसरी चीज़ में चेंज ला देता है। ठीक है, सो सिक्सटीन्थ का राइट आंसर है सी। चलिए सेवनटीन्थ, अब आ गए हैं आपके असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस। I hope आपको असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन सॉल्व करने आते हैं। इसमें कुछ नहीं होता, दो सेंटेंसेस दिए होते हैं। सबसे पहले आपको पता लगाना होता है कि दोनों सेंटेंसेस में से क्या दोनों ही सेंटेंसेस करेक्ट है या एक इनकरेक्ट है। अगर कोई एक इनकरेक्ट होगा तो आपका आंसर इन दोनों में से होगा, और अगर दोनों करेक्ट है तो आपका आंसर इन दोनों में से होगा। अब कैसे पता लगाएं कि इन दोनों में से कौन से वाला राइट आंसर होगा, तो ये देख लीजिए कि अगर दोनों सही हैं और सेकंड वाला फर्स्ट वाले को ढंग से एक्सप्लेन कर पा रहा है तो आपका आंसर हो जाएगा ए। अगर दोनों सही हैं लेकिन जो बात कर रहे हैं वो अलग-अलग बात कर रहे हैं तो आपका आंसर सही हो जाएगा बी। ठीक है, ये करना है बस इसमें। चलो पढ़ें इसमें। असर्शन में ये बोलते हैं the business environment is a sum total of all the external forces. जो business environment है वो सारी एक्सटर्नल फोर्सेस का सम टोटल है। रीजन में बोला हुआ है the different elements of business environment are closely inter related. जो डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं business environment के, वो एक दूसरे से जुड़े होते हैं। अब बताइए क्या दोनों सेंटेंसेस करेक्ट हैं? अगर हाँ तो आंसर ए या बी में से होगा, और कौन से वाला होगा वो भी बता दीजिए, और अदरवाइज सी या डी में से। And the correct answer of this question is, चलो अगर किसी स्टूडेंट को चाहिए मेरे से पहले वो आंसर अटेम्प्ट करे तो वीडियो पॉज कर लिया करो, ये मुझे बार बार नहीं बोलना पड़े। The correct answer is B. Reason being ये दोनों सेंटेंसेस बिल्कुल करेक्ट हैं कि यस इंटर रिलेटेड होते हैं, क्लोजली रिलेटेड होते हैं, और दूसरा कि सम टोटल होते हैं सारे एक्सटर्नल फोर्सेस के, लेकिन एट the same time ये एक दूसरे से लिंक्ड नहीं है, ये दोनों सेम चीज़ के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। सो बी करेक्ट आंसर होगा कि दोनों सेंटेंसेस हैं करेक्ट लेकिन एक दूसरे का सही एक्सप्लेनेशन नहीं है। Eighteenth question, the business environment is a complex phenomena. Assertion में लिखा हुआ है कि business environment एक कॉम्प्लेक्स फिनोमेना है। सेकेंड रीजन में ये बोलते हैं the business environment consist of various inter related and dynamic forces. जो business environment है वो बहुत सारे इंटर रिलेटेड और डायनामिक फोर्सेस से मिलके बनता है।
क्या दोनों करेक्ट है या इनकरेक्ट है? इनमें से कोई एक दोनों करेक्ट है तो क्या दूसरे वाला पहले वाले का सही एक्सप्लेनेशन है? And the correct answer is A. Yes, ये एक दूसरे से कनेक्टेड है, इंटर रिलेटेड और डायनामिक फोर्सेस से मिलके बनता है और yes it is a complex process because of this thing. ठीक है, तो ए क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए nineteenth question, assertion reason. Management is required to remain highly cautious, alert and adaptable. The business environment is dynamic in nature. Reason में लिखा हुआ है। फर्स्ट असर्शन में क्या लिखा है, management is required to remain highly cautious, alert and adaptable. Management को हमेशा हाईली कॉशियस रहना चाहिए, अलर्ट रहना चाहिए और अडेप्टेबल रहना चाहिए। सेकंड में लिखा हुआ है business environment डायनामिक नेचर की है। ठीक है, तो अब आपको पता लगाना है दोनों सेंटेंसेस करेक्ट हैं कि नहीं है। If yes तो एक दूसरे का एक्सप्लेनेशन है कि नहीं है। And the correct answer of this question is A. Yes, ये दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड भी हैं। ये डायनेमिक एनवायरनमेंट है तो ये बदलता रहता है और बदलता रहता है, इसलिए इसको थोड़ा सा अडेप्टेबल होना चाहिए। business environment बदलता रहता है तो मैनेजमेंट को हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि बदलाव के साथ वो अपने अंदर भी बदलाव लाए। तो येस, मैनेजमेंट को अडेप्टेबल होना चाहिए, थोड़ा सा अलर्ट रहना चाहिए कि हाँ कुछ चेंजेस आ रहे हैं, थोड़े से कॉशियस रहना चाहिए कि हाँ कुछ चेंजेस आ सकते हैं और business environment बदलता रहता है समय के साथ। चलिए अब हम आ गए हैं हमारे लास्ट एमसीक्यू पे। इसके बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट होंगे। ठीक है, तो लास्ट एमसीक्यू बोलता है Bangalore is called the silicon Silicon Valley of India. Bengaluru को हम सिलिकॉन वैली बोलते हैं इंडिया का। The favourable economic condition of the country encourage the IT industry. इस पर्टिकुलर एरिया की जो IT industry है वो इतना ज़्यादा इसलिए फास्ट फॉरवर्ड हुई है क्योंकि इकोनॉमिक कंडीशन उसकी बहुत अच्छी है, फेवरेबल है, मतलब उनको बहुत सारे ऐसे पर्क्स मिल जाते हैं जो कि उनके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। बताइए बताइए क्या ये करेक्ट चीज़ बोल रहे हैं? करेक्ट बोल रहे हैं तो क्या एक दूसरे का सही एक्सप्लेनेशन है? And the correct answer is assertion and reason में लिखी हुई चीज़ें करेक्ट है, एज वेल एज दूसरा एक दूसरे का। हम उसको सिलिकॉन वैली क्यों बोलते हैं? क्योंकि उसका IT sector बहुत ही बढ़िया है। IT sector क्यों बढ़िया है? क्योंकि वहाँ पे फेवरेबल इकोनॉमिक कंडीशंस है। दोनों ही तो सेम चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं और एक्सप्लेनेशन भी आ रही है, तो A will be the correct answer. So ये हो गए हमारे 20 एमसीक्यू कंप्लीट। एक एक नंबर वाले सारे क्वेश्चंस हमने कर लिए हैं। अब हम शुरू करेंगे तीन तीन नंबर वाले क्वेश्चन, जिसकी शुरुआत होगी हमारे इस क्वेश्चन से। ये क्वेश्चन बोल रहा है From the business aspect, what is the need of studying political environment? Business की नज़र से देखा जाए, बिजनेस के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट को स्टडी करने की क्या ज़रूरत है, मतलब क्या नीड है पॉलिटिकल एनवायरनमेंट को स्टडी करने की।
भाई सोचो तुम एक बार, बिजनेस पॉलिटिकल एनवायरनमेंट से किस तरह से इन्फ्लुएंस होता है। नई नई पॉलिसीज़ बन रही हैं, गवर्नमेंट चेंज हो रही है, गवर्नमेंट कभी किसी बिजनेस के फेवर में होती है, कभी किसी और के बिजनेस के फेवर में होती है, अलग अलग आइडियोलॉजी से चलती हैं, अलग अलग सबकी फिलोसफीज़ होती हैं, तो उससे ऑब्वियसली बिजनेस वर्ल्ड में इन्फ्लुएंस तो आता ही है। जैसे अगर आप देखें लाइक कांग्रेस जब थी तब अलग लोग लाइमलाइट में रहा करते थे, जब बीजेपी एग्जिस्टेंस में आई, बीजेपी एग्जिस्टेंस में नहीं एक्चुअली जीत के आई, तो उस टाइम पे अलग बिजनेसेस ग्रो करने लगे, फ्लरिश करने लगे, राइट। तो ये क्यों हुआ? क्योंकि कुछ आइडियोलॉजीज जो पुराने वाली गवर्नमेंट की थी वो इन इन बिजनेसेस के फेवर में नहीं थी, एंड वाइस वर्सा, ठीक है। तो इसलिए इस तरह से ये इन्फ्लुएंस होता है। तो यहाँ पे ये बोलते हैं The political environment consists of the forces concerning management of public affairs and their impact on business. It includes political conditions in the country and attitude of the government towards businesses and policy, business policy. For example, अच्छा सॉरी इसका हिंदी बता दूँ। ये बोलते हैं पॉलिटिकल एनवायरनमेंट वो पब्लिक अफेयर में की मैनेजमेंट से रिलेटेड जितने भी वो होते हैं ना बॉडीज, उनसे कनेक्टेड होती है। और it includes political condition in the country, एक कंट्री में पॉलिटिकल कंडीशन किस तरह की चल रही है, एटीट्यूड क्या है गवर्नमेंट का टूवर्ड्स बिजनेस या फिर बिजनेस पॉलिसी, उस चीज़ पे बेस्ड होती है। इसमें एग्जाम्पल में दिया हुआ है political unrest and the threat to the law and order adversely affect confidence of investors and reduces the level of investment in the economy. भाई अगर मान लो आपके देश में स्टेबिलिटी नहीं है, मान लो कोई भी गवर्नमेंट पावर में नहीं आ पाती, लोगों के बीच में लड़ाई दंगे वगैरह सब चल रहे हैं और पॉलिटिकल अनरेस्ट वाली सिचुएशन हुई पड़ी है, जो अक्सर हम पाकिस्तान में देखते हैं, बहुत यूजुअली पाई जाती है ऐसी सिचुएशन। तो ऐसे सिनेरियो में इन्वेस्टर्स क्या आपके कंट्री में पैसा इन्वेस्ट करने में इंटरेस्टेड होंगे? ऑब्वियसली नहीं। आप ऐसे मानिए कश्मीर कितनी प्यारी जगह है, बहुत ही बेसिक से एग्जाम्पल दे रही हूँ मैं, ठीक है, ऑफेंड मत होना, बस एक नॉर्मल नॉर्मल इंडियंस की नज़र से जो देखा जाता है उसके अकॉर्डिंग दे रही हूँ। अगर आप कश्मीर से बिलोंग करते हैं तो प्लीज़ ऑफेंड नहीं होना। अब कश्मीर कितनी प्यारी, कितनी सुंदर जगह है। एक बच्चा है कश्मीर से हमारा, वो अक्सर मुझे वहाँ की फ़ोटोग्राफ्स भेजता रहता है इंस्टाग्राम पे कि मैम देखिए हमारे यहाँ पे कितना प्यारा है, मतलब कितना you know snowfall हो रही है, ये हो रहा है, घर इतने सुंदर सुंदर है। बट then वहाँ पे जाने से हर इंडियन डरता क्यों है? क्योंकि वहाँ पे अनरेस्ट वाली सिचुएशन चलती है, कभी भी कुछ भी हो जाता है, पत्थरबाजी, ये वो, गोलियाँ चलना बहुत ऑफन चीज़ है वहाँ की। तो ऐसे में हर इंडियन वहाँ पे जाने से डरता है, चाहे बहुत खूबसूरत है वो जगह, कायदे से तो खूबसूरत जगहों पे लोग आने में मरते हैं, लेकिन एक्चुअली जहाँ पे आने में मौत सामना करना पड़े, मौत का सामना करना पड़े, फेस करने पड़े डेथ, तो वहाँ पे जाना तो लोग प्रेफर नहीं करते ना। तो सेम चीज़ इन्वेस्टमेंट को लेके होती है। अगर मान लीजिए किसी भी कंट्री में अनरेस्ट वाली सिचुएशन है, पॉलिटिकली कुछ भी स्टेबिलिटी नहीं है, then in that scenario nobody will be interested in investing your their own hard earned money in that particular country. क्योंकि भाई मैं इन्वेस्ट कर दूँ, वहाँ पे चीज़ें हिल गई, स्टेबिलिटी तो पहले ही नहीं थी, मेरी इन्वेस्टमेंट का क्या होगा, वो तो डूब जाएगी ना।
बिल्कुल डूब जाएगी। सो, वही है कि ऐसी पॉलिटिकल अनरेस्ट वाली उसमें कोई भी इन्वेस्टर इन्वेस्ट नहीं करना चाहता है। Need of studying political environment are political stability builds up confidence among business people to invest in the long term project. Political stability अगर रहती है तो लोग इन्वेस्टमेंट करने से डरते नहीं है, घबराते नहीं है। आज की डेट में इंडिया में लोग भर भर के क्यों इन्वेस्ट करें? क्योंकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है। But the instability in the politics results in disinvestment. But अगर इंस्टेबिलिटी होती है तो ऑब्वियसली उल्टा रिजल्ट होता है इसका। The attitude of the government towards business also affects his business. Government का एटीट्यूड बिजनेस वालों को लेके क्या है उस चीज़ पे भी इन्फ्लुएंस होता है। अच्छा, मेरा एक ना दोस्त है जिसका बिजनेस यूएस में चलता है। अब he was quite happy when Trump was running the country. पहले हमारे मतलब यूएस के प्रेसिडेंट ट्रंप थे, राइट? तो उस टाइम पे वो बहुत खुश रहता था क्योंकि उसका बिजनेस फ्लरिश कर रहा था, because Trump ऐसी पॉलिसीज बनाता था जो कि बिजनेसमैन के फेवर में थी। बट जब से वहाँ पे जो बाइडन आ गए हैं तब से उन्होंने पॉलिसीज़ ऐसी बनाने लग गए हैं जो बिजनेस वर्ल्ड के फेवर में उतनी ज़्यादा नहीं है। तो तब से वो बहुत ज़्यादा you know frustrated रहते हैं कि क्या है वहाँ पे, क्या हो रहा है, ये है वो है। तो वो चीज़ है, जिस तरह की गवर्नमेंट होती है ना उस तरह का ही बिजनेस चल पाता है। जिस तरह की गवर्नमेंट जिस तरह के बिजनेस को सपोर्ट करती है वो सिर्फ उन्हीं बिजनेसेस को ग्रो करवा पाती है, बाकी सारे बिजनेसेस इतने ज़्यादा उसमें ग्रो नहीं कर पाते हैं। सो एटीट्यूड भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। If the government provide subsidy in the production of cotton garments it will have positive impact on the cotton textile business and vice versa. अब देखिए, गवर्नमेंट अगर मान लीजिए किसी किसी कंपनी को सब्सिडी प्रोवाइड करे, किसी किसी इंडस्ट्री को सब्सिडी प्रोवाइड करे, तो वो वो वाली जो कंपनी होगी वो तो ऑब्वियसली फ्लरिश करेगी क्योंकि उसको गवर्नमेंट से असिस्टेंस मिल रहा है, and vice versa, right. So इस तरह से पॉलिटिकल एनवायरनमेंट किसी भी बिजनेस के लिए बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 22, ये क्या बोलता है? How are low long term rates beneficial to enterprises? कैसे low long term rates beneficial होते हैं एंटरप्राइजेस के लिए? चलिए अगेन ये कितने का है, तीन नंबर का क्वेश्चन है तो इसमें आंसर छोटा ही रहेगा। It says long term rates of interest on loans are a part of economic environment. सबसे पहले तो क्योंकि ये इंटरेस्ट रेट्स के बारे में बात कर रहे हैं तो ये कौन सी एनवायरनमेंट से बिलोंग करते हैं, इन्होंने स्पेसिफाई कर दिया है ये इकोनॉमिक एनवायरनमेंट से बिलोंग करते हैं। आपको पता है ना इंटरेस्ट रेट के बारे में बात हो रही है, बैंक्स वगैरह के बारे में बात हो रही है, तो ये किससे रिलेटेड होगा, इकोनॉमिक एनवायरनमेंट से रिलेटेड होगा। Then they say long, low long-term rates are beneficial because they result in increased spending by the customers. अब देखो, अगर मुझे लोन सस्ते दाम पे मिलेगा, ठीक है, आराम से लंबे समय के लिए मिलेगा, मतलब मैं बैंक के पास लोन लेने गई, उन्होंने बोला दो परसेंट पे हम तुम्हें लोन देंगे और दस साल के लिए ले लो, मैं तो खुशी हो जाऊंगी, मैं बोलूँगी और दो और दो और दो और दो, ऐसे मैं लोन लेती रहूँगी लेती रहूँगी लेती रहूँगी, और फिर मैं लोन लेके क्या करूँगी, फिजूल खर्चा कर रही होंगी। अब मुझे बताओ, पहले के वर्ल्ड में कितनी कम गाड़ियाँ हुआ करती थी, कितनी कम गाड़ियाँ, मतलब सड़क पे हार्डली किसी के पास एक गाड़ी होती थी, हर एक फैमिली के पास एक गाड़ी होती थी। आज की डेट में हर फैमिली मेंबर के पास अपनी खुद की अलग गाड़ी है, समझ रहे हो तुम?
मतलब पहले तो जहाँ पे एक फैमिली एक गाड़ी ओन करती थी, अब एक पर्सन एक गाड़ी ओन करता है। पहले भोपाल में ना इतना कम ट्रैफिक हुआ करता था, आजकल अगर ऑफिस टाइम पे अगर मैं फ्री होती हूँ, जिस टाइम पे छः सात बजे अगर सब लोग जैसे ऑफिस से फ्री होते हैं, घर जाना होता है ना, मेरा घर हार्डली पाँच मिनट के डिस्टेंस पे है, लेकिन मुझे दस पंद्रह मिनट आराम से लगते हैं because traffic इतना होता है। क्यों हो रहा है ये? क्योंकि भैया गाड़ी लोन बहुत सस्ता हो गया है, E M I, E M I पे आप गाड़ी उठा सकते हो। हर बंदे ने ई एम आई लगा ली है अपनी और गाड़ी उठाना शुरू कर दिया। हर बंदा चाहता है उसके नीचे गाड़ी हो। तो जैसे जैसे सस्ती होती जाएंगी चीज़ें, मतलब सस्ता होता जाएगा उधार लेना, उतना ही लोग स्पेंड करना शुरू कर देंगे। You know, business में कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो आपके आसपास नहीं होती, सारी चीज़ें आपके आसपास घूम रही होती हैं, बस आपको ऑब्जर्व करने की देर है, आपको एनालाइज करने की देर है। So long long term rates होंगे तो बेनिफिशियल इस तरह से होगा कि लोग ज़्यादा स्पेंड करेंगे, कस्टमर ज़्यादा स्पेंड करेंगे। This cause an increase in demand. अब ये तो कस्टमर के ओर से हो गया ना कि भैया उन्होंने अपनी सरदर्दी बर्डन बढ़ा बढ़ा ली है, लेकिन बिजनेसेस के लिए कैसा अच्छा होगा, कार सेलिंग कंपनीज के लिए कैसा अच्छा होगा कि भैया जितना लोग उसके पास कार खरीदने आएंगे उतनी उसकी बिक्री होगी, उतनी उस वो रेवेन्यू जनरेट करेगा। तो this cause an increase in demand, demand की इंक्रीज होएगी और ऑब्वियसली डिमांड की इंक्रीज होएगी, डिमांड की इंक्रीज होगी मैं बोल रही हूँ, प्रोडक्ट की डिमांड इंक्रीज होएगी और प्रोडक्ट ऑब्वियसली सेल भी ज़्यादा होगा। Consequently it leads to prosperity of the business enterprise. तो बिजनेस की नज़र से अगर देखा जाए तो उनके लिए तो ये फ़ायदे वाली डील ही है ना। बात समझ में आई मैं क्या बोल रही हूँ? देखो, अगर कोई बैंक इंसान को लोन सस्ते दाम पे देना शुरू कर देगा, ठीक है, तो इंसान भर भर के लोन लेगा। अब ये इंसान ने जो भर भर के लोन लिया है ये क्या करेगा, इसको इसको स्पेंड करेगा, स्पेंड करेगा तो चीज़ों पे स्पेंड करेगा। अब ऐसे प्रोडक्ट्स की डिमांड जो कि पहले कम हुआ करती थी वो क्या होगी, इसकी वजह से इंक्रीज हो जाएगी। इंक्रीज होगी तो बिजनेसमैन उस डिमांड को जब पूरा कर रहा होगा तो उसकी सेल इंक्रीज होगी, उसका रेवेन्यू इंक्रीज होगा, अल्टीमेटली उसका प्रॉफिट इंक्रीज होगा, तो वो प्रॉस्परस होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। लिंक है, पूरी साइकिल है ये, समझ रहे हो तुम इसको? सो, इस तरह से चीज़ें मूव करती हैं। चलिए इसी बात पे चलते हैं हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है क्वेश्चन नंबर 23। ये बोलता है what is technological environment, give an example for the same. Technological environment क्या होता है, इसके लिए आप एक एग्जाम्पल दीजिए। It says technological environment refers to the changes in the output, production method, use of equipment and quality of product. It includes forces related to scientific innovations and improvements in product as well as production technology. मतलब जब आप क्या करते हैं, आपके प्रोडक्शन की उसमें इम्प्रूवमेंट्स करते हैं, इनोवेशन लाते हैं, कुछ नया लेके आए हो, पुराने वाले को हटा के कुछ ज़्यादा एफिशिएंट चीज़ तुमने इंट्रोड्यूस की है, तो ये टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट में काउंट की जाती है। For example, with recent improvements in technology and computerization, marketing and selling of the products is now possible online, leading to increase in sales and output of many firms. वैसे कायदे से अगर आपको ऐसा आंसर लिखना था ना, तो ये ये आपको ब्रेक करके नीचे एक अलग से पैराग्राफ क्रिएट करना चाहिए था। ध्यान देना, जब तुम लिख रहे होगे प्रेजेंटेशन बहुत ज़्यादा मैटर करती है। तुम कैसे भी नहीं लिख सकते कि चलो एक ही उसमें लिख दो, ये पूरा अगर तुम एक ही उसमें लिखोगे ना बड़ा हौच पौच वाला वो लगेगा। इसलिए प्रॉपर पैराग्राफिंग करना, फॉर एग्जाम्पल वाला सेंटेंस नीचे ले आना, और एग्जाम्पल में सिर्फ उन्होंने यही दिया है कि जैसे जैसे डिजिटलाइजेशन बढ़ती जा रही है, कंप्यूटराइजेशन बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट सेलिंग बढ़ती जा रही है। मिंत्रा, इंस्टाग्राम पे बेचना, इन्फ्लुएंसर्स के थ्रू बेचना कितना सिंपल हो गया आजकल। हर अगला बंदा अपना बिजनेस अपने घर से चला सकता है और आराम से, वो भी इंटरनेट की मदद से। सो, ये क्या है, टेक्नोलॉजिकल इम्प्रूवमेंट है और टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट का पार्ट है। चलो मैंने ना स्क्रीनशॉट लेने का मौका नहीं दिया तुम्हें, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं साइड में हूँ, इसका भी ले लो, इसका, देन इसका। Now let's move to next question जो कि है क्वेश्चन नंबर 24। ये क्या बोलता है? What are the negative effects of liberalization and globalization on the business and industry in India? Liberalization and globalization का क्या नेगेटिव इम्पैक्ट हुआ है बिजनेस वर्ल्ड पे इंडिया में? अब देखो एलपीजी, एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे 1991 में, उसमें क्या था? लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। अब हम मानते हैं उससे काफ़ी सारी चीज़ें इंप्रूव हुई हैं, पॉजिटिव काफ़ी इम्पैक्ट हुए हैं, लेकिन इस चीज़ को भी हम वो नहीं कर सकते, डिस्कार्ड नहीं कर सकते कि काफ़ी सारे नेगेटिव इम्पैक्ट्स भी ये बिजनेस वर्ल्ड के लिए लेके आई है। आपको यहाँ पे स्पेसिफिकली नेगेटिव इफेक्ट्स के बारे में मेंशन करना है और सिर्फ लिबरलाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन का, नो प्राइवेटाइजेशन, ठीक है। इन दोनों के नेगेटिव इम्पैक्ट का बात करना है बिजनेस और इंडस्ट्री पे इंडिया में। दिखाऊं फिर आंसर, पहले तुम खुद ही सोच के देखो क्या क्या हुआ होगा। ग्लोबलाइजेशन आई, एमएनसीज इंडिया में आने लग गए, बाहर की कंपनीज अपने प्रोडक्ट्स यहाँ पे सेल करने लग गई। हाँ, बाहर का इन्वेस्टमेंट भी आया, दैट्स अ पॉजिटिव थिंग, लेकिन बाहर के कंपनीज भी तो आए, उन्होंने यहाँ पे आके कंपटीशन बढ़ा दिया। तुम्हारे लिए जहाँ पे डोमेस्टिक वालों से कम्पीट करना ही थोड़ा मुश्किल हो रहा था, वहीं तुम्हारे कंपेटिटर अब बाहर से आने लग गए हैं ज़्यादा अच्छे प्रोडक्ट्स लेके। लिबरलाइजेशन की वजह से आपके जो नॉर्म्स हटे हैं, मतलब कम हुए हैं, रिलैक्सेशन हुई है, बट लोगों ने उसका भरपूर फ़ायदा भी उठाना शुरू कर दिया, वो भी चीज़ है। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं।
Okay, तो it says negative effects of liberalization and globalization are tremendous redistribution of economic power and political power leads to dis-, uh, destabilizing, uh, effect on the economy. पूरी इकोनॉमी हिल के रह गई थी क्योंकि इतने मेजर यू नो बड़े बड़े रिफॉर्म्स लिए गए थे। देन है rapid increase in technology forces enterprises to adapt to changes और क्लोज देयर बिजनेसेस। अब देखो पहले तो क्या था, इंडिया में जो चीज़ अवेलेबल होती थी उसी से ही बिजनेस कर लेते थे लोग बाग, जो टेक्नोलॉजी अवेलेबल है वही यूज़ करके डोमेस्टिकली जो प्रोड्यूस कर सकता है कर लो। लेकिन जैसे ही दरवाजे खुले बाहर की नई नई टेक्नोलॉजी आने लगी, जो लोग अफोर्ड कर सकते थे उन लोगों ने ले ली, जो नहीं अफोर्ड कर सकते थे उन्हें अपने बिजनेसेस बंद करने पड़े। क्योंकि देखो हैंडमेड जो चीज़ होती है, ठीक है, मैं मानती हूँ कुछ हैंडमेड चीज़ों का अपना ही क्रेज़ होता है और लोग उन्हें महंगे में भी खरीदना शुरू कर देते हैं और ले लेते हैं, लेकिन मैक्सिमम चीज़ें हैंडमेड जो होती हैं वो थोड़ी सी अनफिनिश्ड लुक देती हैं, ठीक है, फिनिशिंग प्रॉपर मशीनरी से बनी हुई चीज़ ही देती है। तो अगर टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो रही है, मतलब मशीनरी आ रही है, मशीनरी से बने हुए प्रोडक्ट्स एक तो सस्ते भी होंगे क्योंकि मशीन ने बनाए हैं, ऊपर से और कम टाइम में भी बने हैं, एंड ऊपर से फिनिशिंग भी अच्छी है। और दूसरी तरफ हैंडमेड प्रोडक्ट जिसमें टाइम भी ज़्यादा लगा है, एक्सपेंसिव भी होंगे क्योंकि एक बंदे ने बैठ के बनाए हैं और फिनिशिंग भी इतनी प्रॉपर नहीं है, तो दोनों में वेटेज किसका ज़्यादा होगा, इसका होगा ना, तो लोगों ने वो खरीदना शुरू कर दिया, तो बिजनेसेस को बंद करने पड़े ये वाले काम। Competition has increase for Indian firms. Indian firms के लिए कंपटीशन ऑब्वियसली इंक्रीज हो गया क्योंकि ऑब्वियसली बाहर के लोग आके यहाँ पे अपनी, अ, बिजनेसेस सेट करने लग गए, यहाँ पे बेचना शुरू कर दिया उन्होंने अपने सामानों को, तो ऐसे में यहाँ के लोगों को एक नया वो मिल गया। थ्रेट फ्रॉम मल्टीनेशनल कंपनीज, बहुत सारे मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन एंटर हो गए। मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस बेसिकली वो होते हैं जो एक से ज़्यादा कंट्री में पाए जाते हैं, तो अब उन्होंने अपने, अ, ऑफिसेस खोलना शुरू कर दिए, तो अगेन कंपटीशन क्या हुआ, इंक्रीज हो गया। Acquisition and mergers are increasing day by day. अब <clears throat> बड़ी कंपनीज छोटी कंपनीज को एक्वायर करना शुरू कर रही हैं, छोटी कंपनी छोटी कंपनी के साथ मिल रही है, मर्ज हो रही है ताकि बड़ी कंपनी फॉर्म कर सके, तो एक्विजिशन और मर्जर बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया था। <clears throat> तो ये थे कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट्स। वैसे एक्विजिशन और मर्जर इनमें देखा जाए ना, हर एक चीज़ एक पॉजिटिव वे में भी थी, नेगेटिव वे में भी थी। एक्विजिशन और मर्जर से ये फ़ायदा हो गया था, छोटी छोटी कंपनीज को मौका मिल रहा था बड़े बनने का, छोटी कंपनी को मौका मिल रहा था बड़ी उसको एक्वायर कर ले तो पूरा पे-, मतलब यू नो, अ, एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह वो संभालेंगे, तो ये फ़ायदे वाली चीज़ भी है। लेकिन एट द सेम टाइम मान लीजिए किसी छोटी कंट्री को नहीं होना था मर्ज किसी और के साथ, बट देन कॉम्पिटिशन के चलते हुए उसे ज़बरदस्ती होना पड़ा, तो ये नेगेटिव इम्पैक्ट में आ जाएगा। तो यही सेम पॉइंट्स पॉजिटिव में भी लिखे जा सकते हैं, नेगेटिव में भी लिखे जा सकते हैं, लेकिन एक्सप्लेनेशन क्या हो जाएगी, थोड़ी सी बदल जाएगी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 25, ये बोलता है environment provides both constraints and opportunities, comment. Environment आपको ऐसी चीज़ें भी देता है जो आपको रोकती हैं और ऐसी चीज़ें भी देता है जो आपको आगे बढ़ने के लिए मजबूर करती हैं। मजबूर एज लाइक एक एडिशनल वो प्रोवाइड करते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करता है। इस चीज़ पे कमेंट करिए। मतलब एनवायरनमेंट आपको पॉजिटिव चीज़ें भी दे रही है या नेगेटिव चीज़ें भी दे रही है, इस चीज़ पे कमेंट करना है आप लोगों को। तो ऑब्वियसली एक दो एग्जाम्पल के साथ you can easily comment on this. Business environment provides both constraints and opportunities. Business environment जो होता है वो आपको रोकने, restrictions as well as opportunities दोनों दे रहा है। इसमें ये बोलते हैं some of the constraints are economic conditions, customs, government regulations, availability of natural resources etcetera. जो कुछ कॉन्स्ट्रेंट्स हैं वो ये हैं, इकोनॉमिक कंडीशन, भाई इकोनॉमिक कंडीशन पे आपका कोई असर नहीं है, आपका कोई you know वो नहीं है, कंट्रोल नहीं है, वो कैसे भी हो सकती है, वो बेरिश हो सकती है, बुलिश हो सकती है, वो डिप्रेशन में हो सकती है, वो इन्फ्लेशन में हो सकती है, वो रिसेशन में हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, right. Customs, government regulations, customs मतलब लोग जो कन्वेंशंस फॉलो करते आए हुए हैं कितने सालों से। गवर्नमेंट रेगुलेशंस, गवर्नमेंट कुछ कुछ नए नए लॉज, बाय लॉज, रेगुलेशंस और रूल्स लेके आती रहती है उस चीज़ पे। और नेचुरल रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी, मतलब कहाँ से कितना मिल सकता है, ये सारी चीज़ों पे हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, सारी business environment का पार्ट है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं कॉन्स्ट्रेंट्स भी प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि कई चीज़ें होती हैं जो हमें नहीं फॉलो करनी होती हैं, लेकिन गवर्नमेंट बोलता है नहीं तुम्हें फॉलो करनी है, तो हमें ज़बरदस्ती करनी पड़ती है। तो ये हमारे लिए एक रिस्ट्रिक्शन वाला सामान लेके आती है, हमारी लिबरलाइजेशन को छीन रही होती है। In spite of many initiatives, FDI is not picking up in India due to political and bureaucratic hurdles. ये बोल रहे हैं हम चाह रहे हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, मतलब बाहर के लोग डायरेक्टली निवेश करें इंडिया में, वो चीज़ हम बहुत ज़्यादा चाह रहे हैं। बट then हो क्या रहा है कि ये इंडियन जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो उस चीज़ को होने ही नहीं दे रही है, वो ऐसे रूल्स ही नहीं बना रही जो कि फ्रेंडली हों उन इन्वेस्टर्स के उसमें जो कि एफडीआई लेके आ सकते हैं इंडिया में। सो, इसलिए कहीं ना कहीं हमारी एफडीआई की सिचुएशन इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, thanks to the political hurdles और ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स जो भी रास्ते में आ रहे हैं। On the other hand, environment also offers various opportunities which include changing needs of the customer. Environment, अब ये हो गया नेगेटिव बातें, कॉन्स्ट्रेंट वाली बातें। देखें आपने तरीका देखा है आंसर लिखने का यहाँ पे कैसा है, यहाँ पे कॉन्स्ट्रेंट्स को अलग से एक्सप्लेन किया हुआ है एंड अपॉर्चुनिटीज को अलग से एक्सप्लेन किया हुआ है। सो कॉन्स्ट्रेंट्स में दे आर सेइंग कि business environment बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हर्डल्स का काम करती हैं। चलिए अब अगर पॉजिटिव्स के बारे में बात करें तो इसमें यही उन्होंने बोला है कि लोगों की नीड बदलती रहती है, तो यहाँ पे अपॉर्चुनिटी आती रहती है नया कुछ लाने का, कस्टमर्स की नीड्स को पूरा करने के लिए। टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस भी कहीं ना कहीं हमारी मदद करते हैं, मतलब कुछ ना कुछ बढ़िया जैसे होता रहता है तो हमें भी मौका मिलता है और प्रोडक्शन में इम्प्रूवमेंट करने का।
The growing demand for ACs has attracted many new players, domestic Godrej, Kirloskar as well as multinationals LG Electronics to this industry. अब जैसे हमने देखा एसी की डिमांड बढ़ती जा रही है, दिन ब दिन गर्मी इतनी पड़ने लगी है कि हर एक इंसान को एसी चाहिए होता है। तो एसी की डिमांड बढ़ने से nationally domestic players as well as international players बहुत सारे आ गए हैं मार्केट में। चलिए स्क्रीनशॉट ले लिया आपने इसका, मूव करें नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 26 ये बोल रहा है enumerate the various ways in which managers respond to changes in business environment. आपको अलग अलग वेज बताने हैं जिसमें मैनेजर्स रिस्पॉन्ड करते हैं बदलते समय के साथ, मतलब business environment में जो चेंजेस आते हैं उसके साथ अपने अंदर बदलाव से, ठीक है। मतलब जैसे मान लीजिए हमेशा बोला जाता है ना कि business environment अगर बदल रहा है तो आपको भी अपने अंदर बदलाव लाने पड़ेंगे, बिजनेस में बदलाव लाने पड़ेंगे ताकि आप उससे कदम से कदम मिला के चल सकें। बिल्कुल एग्जैक्टली सेम चीज़ बोली हुई है कि किस तरह से बिजनेसमैन ऐसा कर पाता है, ठीक है। इसमें ये बोलते हैं following are the ways in which managers respond to changes in business environment. First है strategic alliances, mergers and acquisitions of the businesses. अगर मान लीजिए दो छोटे छोटे बिजनेसेस हैं, उनको लग रहा है कि उनके बिजनेस को कोई बहुत बड़ा कंपेटिटर टक्कर देने वाला है, अब अकेले अकेले तो वो उसके साथ लड़ नहीं पाएंगे, तो इन दोनों ने हाथ मिला लिया कि चलो मिल के लड़ते हैं, ठीक है। एक ये तरीका हो जाता है। एक बार ऐसा होता है कि एक छोटी सी इंडस्ट्री है, अच्छा परफॉर्म कर लेते हैं लेकिन बहुत छोटे लेवल की है, एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, उसको ये इंडस्ट्री से असिस्टेंस मिलता है, मतलब ये इंडस्ट्री जो है वो ऐसी चीज़ें प्रोड्यूस करती है जो इस इंडस्ट्री के काम आ जाती है। तो ये क्या करती है, ये सोचती है चलो मैं इसको एक्वायर कर लूँ तो मेरा काम चल जाएगा, तो इसने इसको एक्वायर कर लिया। अगेन ये भी एक बहुत बड़ा फ़ायदा हो गया, ये भी एक तरीका हो गया कि कैसे छोटी इंडस्ट्री अपने आप को सस्टेन करा पाएगी with the help of the बड़ी इंडस्ट्री। और आप स्ट्रैटेजिक अलायंसेस भी कर सकते हैं, किसी के साथ स्ट्रैटेजी फॉर्म करके अलायंसेस फॉर्म कर सकते हैं किसी कंपेटिटर से डील करने के लिए। फिर है डाइवर्सिफिकेशन। देखिए कई कई बार ऐसा होता है कि आप अगर बहुत सारे प्रोडक्ट्स बेच रहे होते हैं तो उनमें से हो सकता है कि एक प्रोडक्ट चल रहा है दूसरा नहीं चल रहा है, तो वहाँ पे जो चल रहा है वो इस नहीं चल रहे वाले को लॉस झेल लेता है। लेकिन अगर आप सिर्फ एक ही प्रोडक्ट वो कर रहे होंगे, बना रहे होंगे, तो ऑब्वियसली उसमें तो फिर चल रहा होगा या फिर बिल्कुल नहीं चल रहा होगा आपका बिजनेस। तो इसलिए डाइवर्सिफिकेशन करने से कहीं ना कहीं आपका जो रिस्क फैक्टर होता है वो थोड़ा सा कम हो जाता है, और ये भी एक तरीका होता है डील करने का विद the changing environment, कि भैया चेंजिंग एनवायरनमेंट मतलब बदल रही है एनवायरनमेंट, तो आपका एक प्रोडक्ट चल पा रहा है दूसरा नहीं चल पा रहा है। फिर एक टाइम ऐसा आ सकता है जब आपके दोनों प्रोडक्ट चलने लग जाए, फिर एक टाइम ऐसा आ सकता है कि आप एक और नया प्रोडक्ट लॉन्च कर दे जो कि इन दोनों को बीट कर रहा है लेकिन और बहुत बढ़िया तरीके से चल रहा है। तो डाइवर्सिफिकेशन से भी काफ़ी मदद मिलती है। कोलैबोरेशन विद मल्टीनेशनल्स, कई बार ऐसा होता है कि आपके पास कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो दूसरों के पास नहीं है, दूसरों के पास कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपके पास नहीं है, तो ऐसे में आप कोलैब कर सकते हैं प्रोजेक्ट बेसिस पे। मतलब एक प्रोजेक्ट आपने ले लिया, उस मल्टीनेशनल ने आपके साथ हाथ मिला के। जैसे यूट्यूब पे आप देखते हैं कुछ वीडियोस होते हैं कोलैब वाली वीडियोस, जिसमें दो लोग कोलैबोरेशन करके एक वीडियो बना रहे होते हैं जो कि दोनों के चैनल्स पे जाती है या दोनों का उसमें नाम लिखा होता है। ऐसे ही इंस्टाग्राम पे आज आजकल रील्स का होने लग गया, दो लोग मिलके कोलैब करके रील्स बना सकते हैं। उससे क्या होता है, वो दोनों की आईडीज़ पे शो होंगी, दोनों को उससे फ़ायदा मिलेगा और दोनों की पब्लिक एक दूसरे को देख पाएंगी, जिससे उनका और बिजनेस बढ़ेगा, मतलब उनका और काम बढ़ेगा और उनका इन्फ्लुएंस बढ़ेगा। सेम चीज़ बिजनेसेस पे होता है, दो बिजनेसेस मिलके हाथ मिला लेते हैं, प्रोजेक्ट कंप्लीट करते हैं, दोनों का नाम हो जाता है और दोनों को पहचान मिल जाती है, उसके कस्टमर्स उसको जानने लग जाते हैं, उसके कस्टमर्स उसको जानने लग जाते हैं और फ़ायदा दोनों को हो जाता है। ब्रांड बिल्डिंग, आप अपने ब्रांड को बिल्ड करो, मतलब अगर आपने एक बार ढंग से अपने ब्रांड को बिल्ड कर लिया, उसके बाद बदलता रहे समय, जो मर्जी बदलाव आए, लेकिन आपका ब्रांड हमेशा चलता रहेगा। आपका नाम कुछ ऐसा होना चाहिए जैसे गुची, प्राडा, ये सारे नाम ऐसे हैं जो बदलते समय के साथ भी they are not losing their charmness, ठीक है। तो वही चीज़ है, restructuring of business activities. Business activities में कुछ कुछ रिस्ट्रक्चर करते रहो ताकि आप बदलते समय के साथ तैयार खड़े हो सको और बदलाव ला सको। So that's question number 26। लीजिए इसका फटाफट स्क्रीनशॉट। कैपिटल स्ट्रक्चर्स भी हो सकता है, कस्टमर फोकस भी हो सकता है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी भी हो सकता है, लेकिन इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मैं तो कहूँगी जो पॉइंट्स लिखे हुए हैं ना उसी में थोड़ा बहुत, मतलब आप अगर एक एक लाइन का एक्सप्लेनेशन लिख पाएँ वो सोने पे सुहागा हो जाएगा। चलिए ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन, पान मसाला छाबड़ा स्वास्थ्य के लिए, छाबाना सॉरी चबाना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, चबाना सॉरी <laughs> पान मसाला चबाना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, shit. Anyways, this statutory warning is compulsory to be mentioned on the labels of the product. Identify and discuss the environment which is associated with this example. ये बोल रहे हैं पान मसाला चबाना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है, ऐसा पान मसाला वाले पैकेट पे लिखा रहता है। तो ये जो लिखा हुआ है, मतलब तुम्हें वही प्रोडक्ट बेचना है और उसी पे तुम बुराई कर रहे हो उस प्रोडक्ट की, तो ऐसे कैसे चलेगा? मतलब ये किस एनवायरनमेंट का हिस्सा है, मतलब इसका डायमेंशन कौन सा, business environment के कौन से डायमेंशन का ये हिस्सा है, आपको बताना है एग्जाम्पल की मदद से किसका हिस्सा है। मैंने आपको समझाया था ना कि अपन वो प्रोडक्ट बेच रहे हैं और उस पे हम उसी की बुराई कर रहे हैं। ये हम कब करेंगे? जब हमारे पास, हमारे ऊपर ऑब्लिगेशन होगी कि हमें ऐसा करना है। अब ऑब्लिगेशन होएगी तो ऑब्वियसली ऑब्लिगेशन किसके चलते होएगी? गवर्नमेंट के चलते होगी। गवर्नमेंट ने ऐसे रूल्स लॉज बना के रखे हुए हैं जिसके चलते हुए हमें ऐसा करना पड़ेगा। तो ये कौन सा क्या हिस्सा हो जाएगा एनवायरनमेंट का? लीगल एनवायरनमेंट का हिस्सा हो जाएगा। So they say legal environment is the is associated with above stated example. Legal environment से जुड़ा हुआ example ऊपर दिया हुआ है ऊपर। इसमें ये लिखते हैं it includes various legislations passed by government, court judgments, decisions of various commissions and agencies at every level of administration.
Non compliance of these regulation can create legal problems. अगर मान लीजिए आप इन लीगल रेस्ट्रिक्शंस को फॉलो नहीं करते हैं और आप ऐसा नहीं छापते हैं अपने प्रोडक्ट के ऊपर और आप डायरेक्ट बेचना शुरू कर देते हैं और आप पे अगर रेड पड़ गई, मतलब आपके प्रीमाइसेस पे रेड पड़ गई और उन्होंने देख लिया कि आपने ऐसा नहीं लिखा हुआ, तो आपको जेल तक हो सकती है, आप लीगल प्रॉब्लम्स में फंस सकते हैं। A number of laws have been implemented by the government through the enactment of the Companies Act, Foreign Exchange Management Act, Factories Act, etc. Government ने बहुत सारी अलग-अलग तरह की एक्ट्स बनाई हुई हैं, बहुत सारे ऐसे अलग-अलग तरह के नॉर्म्स बनाए हुए हैं जिसके चलते हुए आपको वो सारी रेस्ट्रिक्शन फॉलो करनी पड़ती हैं जो कि गवर्नमेंट ने आपके ऊपर लगाई हुई हैं। ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये कौन सी एनवायरनमेंट का हिस्सा है, लीगल एनवायरनमेंट का हिस्सा है। And at the same time ये जितने भी रेस्ट्रिक्शंस हैं वो आपको फॉलो करने पड़ते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं आपके ऊपर लीगल प्रॉब्लम आ सकती है, जेल तक हो सकती है और आपको हो सकता है कुछ पेनल्टी वगैरह बेयर करनी पड़े। ठीक है, फटाफट स्क्रीनशॉट लो इसका, चलते हैं फिर हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। That's question number 28। ये क्या बोल रहा है देख लेते हैं। It says Ganga Foods Limited is engaged in the business of food processing. It sells its product under a popular brand. Lately, the business has been expanding due to good quality product and at a reasonable prices. Enumerate the environmental changes responsible for increase in sales. Question क्या है कि गंगा फूड्स लिमिटेड जो है वो बिजनेस में है, कौन से बिजनेस में? फूड प्रोसेसिंग वाले बिजनेस में, इसमें एंगेज्ड है। It sells its product under a popular brand. इन्होंने अपने प्रोडक्ट्स को एक पॉपुलर ब्रांड के अंदर बेचा, बेचना शुरू किया हुआ है। Lately the business has been expanding due to good quality product and at reasonable prices. अब ऑब्वियसली जब ये बिजनेस चला रहे थे तो इनका बिजनेस अच्छा चलने लग गया, बढ़ने लग गया। रीजन बीइंग कि ये अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स बेच रहे थे और रीजनेबल प्राइजेस पे बेच रहे थे। मतलब लोगों को यहाँ पे दोनों चीज़ें एट द सेम टाइम मिल रही थी, मतलब अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स भी मिल रहे थे और अफोर्डेबल प्राइजेस पे भी मिल रहे थे। यहाँ ये बोल रहे हैं enumerate the environmental changes responsible for increase in sales. आपको यहाँ पे एनवायरमेंटल चेंजेस जो हो रहे हैं उन्हें एनुमरेट करना है, जो कि रिस्पॉन्सिबल है सेल एंड मतलब सेल्स में इंक्रीज आने के लिए। कहने का मतलब ये है एक अच्छी खासी कंपनी है, अच्छा सा ब्रांड इन्होंने बन, अपना बनाया हुआ है, इनकी सेल्स इंक्रीज हो रही है, ब्रांड और ज़्यादा फैलता जा रहा है। आपको बताने हैं एनवायरमेंटल चेंजेस वो जो कि इनकी सेल्स इंक्रीज करा रहे हैं। बताओ कौन से हो सकते हैं? And the correct answer is social change. First of all क्यों? क्योंकि कस्टमर की प्रेफरेंस बढ़, बढ़ मतलब बदलती जा रही है। कस्टमर की प्रेफरेंस जिस तरह की चल रही है वो इनके फेवर में है, तो कस्टमर इनसे आ आके खरीद रहा है, ये बेच रहे हैं तो इनको फ़ायदा पहुंच रहा है, कस्टमर को सेटिस्फैक्शन मिल रहा है। और दूसरा है इकोनॉमिक फैक्टर्स। भैया कस्टमर को क्या मिल रहा है? प्राइस बहुत ही अफोर्डेबल रेट पे मिल रहा है।
कहने का मतलब ये है कि अगर मुझे कोई प्रोडक्ट अच्छे रेट में मिल जाए और क्वालिटी भी अच्छी मिल जाए, क्या मैं उसे ख़रीदना पसंद नहीं करूँगी? ऑब्वियसली ख़रीदना पसंद करूँगी। तो कस्टमर को इकोनॉमिक बेनिफिट भी मिल रहा है कि प्राइस उसके फेवर में है and at the same time customer की प्रेफरेंस भी ऐसी चल रही है कि उनका टेस्ट मज़े में, मतलब मज़ेदार लग रहा है, बढ़िया लग रहा है। ठीक है, चलिए twenty ninth question. The people of, uh, some regions translated the slogan of Come Alive as Come Out of the Grave. Due to this, the company lost its market share. Identify the dimension of business environment and state how this dimension affects the business. The people of some regions translated the slogan of Come Alive as Come Out of the Grave. जो लोग थे कुछ रीजन के, उन्होंने एक स्लोगन को ट्रांसलेट किया कम अलाइव की जगह क्या, कम आउट ऑफ ग्रेव, मतलब अपनी उससे निकल के आओ, ग्रेव से बाहर निकल के आओ। Due to this the company lost its market share. इस, इस वजह से, मतलब ये जो ट्रांसलेशन आई है, इस वजह से कंपनी ने अपना मार्केट शेयर लूज कर दिया। आइडेंटिफाई करिए डायमेंशन business environment का और बताइए कि कैसे ये डायमेंशन अफेक्ट करता है किसी भी बिजनेस को। कुछ लोगों ने एक पर्टिकुलर स्लोगन का मतलब कुछ अलग ही निकाल दिया जिसकी वजह से मार्केट शेयर लूज हो गया। कई बार होता है ना, जैसे तनिष्क की एक बार ऐड आई थी, अमिताभ बच्चन जी ने शूट करी थी, उसमें उन्होंने कुछ ऐसा बोल दिया था जो कि बहुत नेगेटिव वे में लिया गया था और आफ्टर अ सर्टेन टाइम उन्हें वो ऐड हटानी पड़ी थी। तो कई बार बैकफायर कर जाती हैं चीज़ें हमारे अगेंस्ट। तो वैसा ही यहाँ पे हुआ कि वो एक स्लोगन लेके आए कम अलाइव, तो लोगों ने उसे इंटरप्रेट किया कि ग्रेव में से उठ के आओ वापस, ठीक है। तो इसकी वजह से मार्केट लूज हो गया, मार्केट शेयर लूज हो गया। अब आपको यहाँ पे business environment का डायमेंशन पहचानना है और कैसे ये बिजनेस को इफेक्ट करता है वो बताना है। The answer is this is the effect of social environment. देखो तुम्हें कुछ नहीं करना था, बस इतना सा दिमाग लगाना था। यहाँ लिखा हुआ है पीपल, और मैंने हमेशा बताया जब चीज़ों, चीज़ें लोगों से रिलेटेड होती हैं, पीपल से रिलेटेड होती हैं, तो वो सोशल एनवायरनमेंट का हिस्सा बनती हैं। तो this is the effect of social environment as it hurts the sentiments of the people and therefore they decided to stop the use of product. ठीक है, effect of social environment on business firms, effect इनके क्या-क्या हो सकते हैं उनके बारे में बात करें तो फर्स्ट है traditions. It refers to such social practices that are followed since decades. Traditions like celebrations of festivals provide greater opportunity to businesses like confectionery, sweets, greeting cards, gift galleries etcetera. ये बोलते हैं लोगों में क्या ट्रेडिशन चल रहा है उससे काफ़ी इन्फ्लुएंस होती है आपकी सोशल एनवायरनमेंट। लोग किस चीज़ को सेलिब्रेट कर रहे हैं। फॉर से जब हम देखते हैं दिवाली पटाखों की सेल बहुत होती है, स्वीट्स की सेल बहुत होती है, गिफ्ट्स की सेल बहुत होती है, ड्राई फ्रूट्स की सेल बहुत होती है, ये ट्रेडिशन है, राइट। तो उस ट्रेडिशन के चलते हुए बिजनेसेस पे इम्पैक्ट डलता है।
सेकेंड है ट्रेंड्स, लोगों में ट्रेंड किस चीज़ का चल रहा है, मतलब वो किस चीज़ को आजकल पसंद कर रहे हैं। It refers to the changes and inclination towards new products, नए नए प्रोडक्ट्स के टूवर्ड्स जो इंक्लिनेशन हो रहा है, जो टिल्टेशन हो रहा है, उसके बारे में बात हो रही है। Emerging trends of health and physical fitness provide opportunities to businesses like gyms, diet drinks, mineral water, food supplements etcetera. जो लोगों के बीच में ट्रेंड चल रहा है कि भैया आजकल बहुत हेल्थ फ्रीक हो रहे हैं सब लोग, तो लोग ऑर्गेनिक फूड ट्राई कर रहे हैं, लोग बाग ट्राई कर रहे हैं कि उनको you know बाहर का ज़्यादा नहीं खाना, जंक फूड ज़्यादा नहीं खाना है। तो ऐसे में ऐसे लोग जो कि जंक फूड प्रोड्यूस कर रहे हैं उनकी सेल डिक्रीज़ होएगी, और जो ऑर्गेनिक फूड दे रहे हैं, ऑफर कर रहे हैं, उनकी सेल्स इंक्रीज होगी। क्यों? क्योंकि लोगों में ट्रेंड उस तरह का चल रहा है। सो सोशल एनवायरनमेंट की वजह से ये दो इम्पैक्ट यहाँ पे लिखे हुए हैं। वैसे तो और भी इम्पैक्ट्स होते हैं, बट then क्योंकि ये चार नंबर का क्वेश्चन था तो इतना answer will be more than sufficient. ठीक है, तो पीपल लिखा हुआ है, वहाँ से रिलेट करोगे सोसाइटी से, सोसाइटी से रिलेट करोगे सोशल एनवायरनमेंट से, that's it. और उसके बाद इफेक्ट उसके दो यहाँ पे मेंशन है, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ओके, चलिए let's move to the next question. ये बोलता है it is the process by which government controls over the industry is being loosened. Identify the term and discuss it briefly. एक ऐसा टर्म जिसके चलते हुए इंडस्ट्री के ऊपर जो गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है ना, वो थोड़ा सा लूज हो जाता है, मतलब थोड़ा सा रिलैक्सेशन आ जाता है, थोड़ा सा चीज़ें फ्लेक्सिबल एंड लिबरल हो जाती हैं। I hope यहाँ से आपको आंसर मिल गया होगा। ये चाह रहे हैं कि आप उस टर्म को पहले तो पहचानें, उसके बाद उसे डिस्कस करें। तो सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं। अगर आपने वही सही से नहीं पहचाना तो आपका पूरा आंसर गलत हो जाएगा। फर्स्ट मैं इसका आंसर बोलूँ प्राइवेटाइजेशन, ठीक है। अब प्राइवेटाइजेशन मैंने ये सोच लिया, मतलब इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को ध्यान में रखते हुए ये आंसर आ गया मेरा। अब मैंने प्राइवेटाइजेशन के बारे में लंबा सा वो लिख दिया लेख। अब ऐसे सिनेरियो में पूरा आंसर ही गलत हो जाएगा, because जिस पूरे you know aspect पे ये क्वेश्चन बेस्ड था आपने वही गलत कर दिया। सो, ये क्या पूछना चाह रहे हैं, किस प्रोसेस के बारे में बात कर रहे हैं, पहले वो अच्छे से समझिए। ये बात कर रहे हैं गवर्नमेंट कंट्रोल के बारे में इंडस्ट्री के ऊपर, और वो लूज हो रहा है। और मैंने आपको समझाते समझाते एक वर्ड बोला था लिबरल, तो उससे पता चलता है कि किसके बारे में बात कर रहे हैं। They are talking about liberalisation. So it says, it means freedom of business and industry from the unnecessary controls and restrictions of the government. पहले किसी इंसान को अगर इंडिया में इंडस्ट्री सेट करनी पड़ती थी या करनी होती थी तो उसे बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करनी पड़ती थी। उसको इस गवर्नमेंट ऑफिस, उस गवर्नमेंट ऑफिस, यहाँ से परमिशन लो, वहाँ से परमिशन लो, ये सर्टिफिकेट लेके आओ, वो सर्टिफिकेट लेके आओ, पता नहीं कितने झंझट होते थे।
ऐसे वो इंडस्ट्री सेट कर पाता था। तो बहुत ही कम लोग इस फील्ड में आते थे because उन्हें लगता था सरदर्दी वाला काम है, इससे बढ़िया जाके किसी के अंदर जॉब कर लो, ठीक है। तो बट, uh, लिबरलाइजेशन के चलते हुए गवर्नमेंट ने बोला चलो हम ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन नहीं रखते, हम ये जो बार बार आप लोगों को परमिशन लेनी पड़ती है हर एक चीज़ की उसको हटा देते हैं। कुछ रिस्पेक्टिव इंडस्ट्रीज़ पे ही अभी भी ये रिस्ट्रिक्शन लगी रहेगी, लेकिन बाकी सारी इंडस्ट्रीज़ को हम थोड़ा सा फ्री कर देते हैं, लिबरल कर देते हैं। तो अब जब चीज़ें लिबरल हुई, जब चीज़ें थोड़ी सी फ्री हुई, फ्लेक्सिबिलिटी आई, तो लोगों ने सोचा चलो भैया अब इस फील्ड की तरफ भी जा सकते हैं, तो इससे इंडस्ट्रियलाइजेशन और ज़्यादा होने लगी। It says abolition of licensing in most industries. Licensing जो पहले हुआ करती थी उसको अबॉलिश कर दिया, मतलब हर चीज़ से पहले जो लाइसेंस लेना पड़ता था अब वो नहीं लेना पड़ेगा। Freedom to decide the scale of business, पहले स्केल जो होता था बिजनेस का वो गवर्नमेंट से पूछ के डिसाइड किया जाता था। स्केल का मतलब है कितने वॉल्यूम में आपने प्रोड्यूस करना है। तो पहले जो होता था हमें स्मॉल इंडस्ट्री खोलनी है, बड़ी खोलनी है, उससे बड़ी खोलनी है, ये हमें गवर्नमेंट से पूछ के करना पड़ता था। बट आज की डेट में we can decide अपने अकॉर्डिंग जितने पैसे हमारी जेब में है उतनी बड़ी इंडस्ट्री हम खोल सकते हैं। Freedom to decide prices of products, पहले क्या होता था, मैक्सिमम प्रोडक्ट्स के प्राइसेस डिसाइड करने से पहले गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ती थी कि गवर्नमेंट हम इसका प्राइस इतना रख ले, इसका प्राइस इतना रख ले, इसका प्राइस इतना रख ले। अगर गवर्नमेंट हाँ बोलती थी तभी ये प्राइसेस वैसे सेट होते थे, अदरवाइज गवर्नमेंट जो बोलती थी उसके अकॉर्डिंग हमें करना पड़ता था। बट आज की डेट में हम प्रोडक्ट्स के प्राइसेस अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, लेकिन बस यही होता है गवर्नमेंट ने हल्की से रिस्ट्रिक्शन लगा के रखी है कि एम आर पी के बियॉन्ड आप नहीं बेच सकते हैं किसी भी चीज़ को। और आ, कुछ चीज़ें जैसे मिनिमम सपोर्ट प्राइस ऐसी चीज़ें गवर्नमेंट ने लाई है कुछ रिस्पेक्टिव सेक्टर्स को आगे ले जाने के लिए, वो एक ऑल टुगेदर अलग चीज़ है, उसका मेन पर्पस कुछ और है। बट मैक्सिमम चीज़ों पे उन्होंने बंदों को ही फ्रीडम दे दी है, इंडस्ट्रीज़ को ही फ्रीडम दे दी है, तुम जितने रेट पे प्रोड्यूस करना चाहो कर लो। De reservation of public sector enterprises, public sector enterprises को डी रिजर्व कर रहे हैं, मतलब वो प्राइवेट की तरफ जा रहे हैं। पहले जो इंडस्ट्रीज सिर्फ और सिर्फ पब्लिक सेक्टर वाले ही एंटरप्राइजेस चला सकते थे, आज की डेट में वो प्राइवेट वाले भी चला सकते हैं। पहले ऐसे एक लिस्ट हुआ करती थी कि सारे इंडस्ट्रीज पब्लिक वाले ही चलाएंगे, प्राइवेट वाले इसमें नहीं घुस सकते। हार्डली दो तीन चीज़ों में प्राइवेट वाले आ पाते थे। तभी तो प्राइवेटाइजेशन भी लिबरलाइजेशन के साथ हमने इंट्रोड्यूस किया था इंडियन इकोनॉमी में और बोला कि भैया नहीं, अब प्राइवेट सेक्टर को भी थोड़ा सा आगे आने का मौका देना चाहिए। सो, ये है आपका लिबरलाइजेशन एंड इस टर्म को डिस्कस करते हुए कुछ पॉइंट्स। अगर आप चाहें, वैसे तो चार नंबर का है तो ठीक है, बट एक आधी लाइन और इंसर्ट करना चाहें, इसका एक एक लाइन में एक्सप्लेनेशन देना चाहें तो भी बढ़िया लगेगा आपका आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, ये बोल रहा है the court passed an order to ban polythene bags as. Court ने कुछ ऑर्डर पास किया है जिसमें लिखा हुआ है कि हम पॉलीथिन को बैन कर रहे हैं। आपने भी सुना होगा, ये कोर्ट अक्सर करती रहती है।
पॉलीथिन को आए दिन बैन करती रहती है, बट कोई मानता तो है नहीं, है ना। मतलब छापे पड़ते हैं तो लोग दो चार दिन के लिए सतर्क हो जाते हैं, उसके बाद वापस से वही पॉलीथिन वाला सिस्टम आ जाता है। भोपाल में भी बहुत बार ऐसा हुआ है कि पॉलीथिन बैन हो गई है, जिस दिन पुलिस वालों ने छापे मारे उस दिन सारे अपनी पॉलीथिन बैग्स छुपा देते हैं, दो चार दिन तक सही रहते हैं, दो चार दिन तक कस्टमर्स को बोलते हैं कि नहीं आप अपने घर से बैग लेके आइए, या फिर you know वो वाले कपड़े वाले बैग देना शुरू कर देते हैं, बट then उसके बाद जब उनका डर खत्म हो जाता है तो बैक टू नॉर्मल। वही केस है, जैसे हेलमेट आप पहनते हो क्या पुलिस वालों को दिखाने के लिए, जब तुम्हें पुलिस वाले दिखें कि हाँ दो चार दिन हो गए हैं अब नहीं दिख रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, आप हेलमेट पहनना छोड़ देते हो। वही चीज़ है, जब तक सख्ती रहती है तब तक हम लोग थोड़े से शांत रहते हैं, थोड़े से चीज़ों को मानते हैं, उसके बाद नॉर्मल हो जाते हैं। तो कोर्ट ने बैन किया पॉलीथिन बैग्स को। These bags are creating many environmental problems which affect the life of people in general. ये बोल रहे हैं कि जो पॉलीथिन बैग्स है ना लोगों के लिए अच्छे नहीं है, क्योंकि ये हमारे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट करे, जो कि अल्टीमेटली हमारी हेल्थ को ख़राब कर रहे हैं, ठीक है, which is a true thing. Society in general is more concerned about quality of life. जो सोसाइटी है इन जनरल चाहती है क्वालिटी ऑफ लाइफ इम्प्रूव हो इंस्टेड ऑफ डिटोरिएट हो। The government decided to give subsidy to jute industry to promote this business. अब भाई अगर पॉलीथीन इस्तेमाल नहीं हो रहे हैं तो उसका कोई ना कोई रिप्लेसमेंट तो लाना पड़ेगा, कोई ना कोई सब्सटीट्यूट तो लाना ही पड़ेगा। तो जूट बैग्स उसके लिए लेके आ रहे हैं, तो जिसके लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, सब्सिडी प्रोवाइड कर रही है। Innovative techniques are being developed to manufacture jute bags at low rates. अलग अलग इनोवेटिव टेक्निक्स को डेवलप किया जा रहा है ताकि जूट बैग्स को ईजिली एज वेल एज कम दाम पे प्रोड्यूस किया जा सके। अब देखो, अगर पॉलीथिन को बिल्कुल रिप्लेस करना है, पॉलीथिन कितनी चीज़ों के लिए इस्तेमाल होती है, हर अगली शॉप पे पॉलीथिन इस्तेमाल होती है, उसको अगर आप जूट बैग से रिप्लेस करना चाह रहे हैं तो जितने नंबर ऑफ पॉलीथिन्स प्रेजेंट है हमारे कंट्री में उतने नंबर ऑफ जूट बैग्स बनाने पड़ेंगे। जूट बैग्स बनाना क्या इतना सिंपल होता है? ऑब्वियसली नहीं। तो इनोवेटिव टेक्निक्स निकाली जा रही हैं जिसके चलते हुए जूट बैग्स को बनाना थोड़ा सा सिंपल हो जाएगा और लो रेट्स पे हम उसे बना भी पाएंगे, क्योंकि पॉलीथिन्स के कंपैरिजन में तो ऑब्वियसली महंगे ही पड़ेंगे ना, right. Incomes are rising and people can afford to buy these bags. ये बोल रहे हैं कि लोगों की इनकम बढ़ रही है तो लोग अफोर्ड कर सकते हैं जूट बैग्स को खरीदना, बट ये ये नहीं समझ रहे हैं कि लोगों की इनकम के साथ साथ इन्फ्लेशन भी बढ़ रहा है, तो किसी की भी बाइंग कैपेसिटी कम होती जा रही है, तो कहाँ से ये जूट बैग्स खरीदेंगे। मतलब कई शॉप्स होती है ना जहाँ पे वो बोलते हैं कि आपको पॉलीथिन चाहिए, पॉली बैग चाहिए, आप बोलते हैं हाँ, तो वो एक्स्ट्रा पाँच रुपये आपसे चार्ज कर लेता है। कितना वो लगता है ना, मतलब हमारे यहाँ पे घर के बाहर साची पार्लर है, ठीक है, दो वो पॉलिथीन ही देता है, मतलब वो नहीं देता जूट बैग्स, बट वो क्या करता है, वो ट्रांजैक्शन होने के बाद ही आस्क you कि you know do you want that stuff, मतलब do you want that polythene thing, तो कोई बोलते हैं हाँ, तो पाँच रुपये एक्स्ट्रा चार्ज कर लेता है, इतना मतलब, और प्लास्टिक का बैग है उसके पास, और वो पाँच रुपये देते हुए इतना औखा लगता है ना कि यार ये एक्स्ट्रा बिना मतलब के पाँच रुपये में इसको दे रहे हैं, कोई सेंस नहीं बनता जिसका।
क्योंकि अल्टीमेटली वो क्या है, वो पॉलीथिन है, ठीक है। बैग होता तो फिर भी एक बार सोच लेते, और बैग ले जाना घर से याद नहीं रहता तो वो हर बार पाँच रुपये एक्स्ट्रा वो करके आओ, ये तो ज़बरदस्ती वाली चीज़ हो गई ना। बट ठीक है, जो भी है according to them income increase हो रही है तो people can afford it. Identify the different dimensions of business environment by quoting the lines from the above particulars. ये बोल रहे हैं आपको different different dimensions business environment की कोट करते हुए लाइंस को पहचाननी है। मतलब इनका कहना यह है जितने भी पॉइंटर्स दिए हुए हैं ना, उन सब में कोई ना कोई डायमेंशन छुपी हुई है business environment की। आपको इनमें से पहचानना है कौन से वाले पार्ट में कौन सा डायमेंशन छुपा हुआ है, ठीक है। एक बार फिर से देख लो तुम लोग। पहले वाले में ये बोल रहे हैं कि बैग्स एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स को क्या करते हैं, इनवाइट करते हैं। सेकेंड में बोल रहे हैं जनरल जनरली लोग चाहते हैं सोसाइटी में क्वालिटी ऑफ लाइफ इम्प्रूव हो। गवर्नमेंट ने सब्सिडी प्रोवाइड करना शुरू किया है जूट बैग इंडस्ट्री को, इनोवेटिव टेक्निक्स आ रही हैं मैन्युफैक्चर करने के लिए जूट बैग्स लो रेट्स पे, इनकम लोगों की बढ़ रही है। देखो हर उसमें ना, अच्छा तुम्हें हिंट दे दूँ थोड़ा सा, किससे तुम्हें आंसर मिल जाएगा। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये इन वर्ड्स को रेफर कर लो, तुम्हें तुम्हारे आंसर्स मिल जाएंगे। कौन से डायमेंशन के बारे में बात हो रही है वो तुम्हें पता चल जाएगा। एक बार फटाफट देख लो, ये तुम्हारे लिए हिंट है, फिर मैं तुम्हें आंसर दिखाती हूँ। रिमूव करूँ? And the correct answers are like this. इन्होंने प्रॉपरली एक्सप्लेन भी किया है। So the court pass an order to ban polythene bags. ये क्या हुआ, कोर्ट ने ऑर्डर पास किया है। ये किस में आता है, ये लीगल वाली चीज़ में आता है। क्यों? क्योंकि ऑर्डर पास हो रहा है कोर्ट के द्वारा, तो ये क्या होगा, ये एक लॉ होगा। जो भी इसका वायलेशन करेगा उसको क्या मिलेगी, पनिशमेंट मिलेगी। तो quoted line is depicting the legal environment. Business has to function within the framework of laws and regulations of the country. किसी भी बिजनेस को उस कंट्री के लॉज एंड रेगुलेशंस के विद इन ही परफॉर्म करना पड़ता है। अगर वो उन्हें ब्रेक करे, उन्हें वायलेट करे, तो कहीं ना कहीं उनको जुर्माना भुगतना पड़ता है। Legal environment exercise significant influence on the business activities. Legal environment का बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस होता है बिजनेस एक्टिविटीज़ पे, तो आपको उसके विद इन ही परफॉर्म करना चाहिए। फिर है पॉलिथीन बैग्स एनवायरमेंटल उसको ख़राब कर रहे हैं, ये किसका हिस्सा होगा, ये सोशल एनवायरनमेंट का हिस्सा होगा। रीज़न बीइंग एनवायरमेंटल पॉल्यूशन किसका होगा, सोसाइटी का होगा। सोसाइटी किससे इन्फ्लुएंस, सोसाइटी किसका एस्पेक्ट होती है, सोशल एनवायरनमेंट का एस्पेक्ट होती है, ठीक है। तो अगेन ये भी बिजनेस वर्ल्ड को काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस करता है। गवर्नमेंट ने सब्सिडी प्रोवाइड करना शुरू किया, ये किसका हिस्सा है? गवर्नमेंट मार्क करवाया था, जहाँ गवर्नमेंट लिखा आता है वो कौन सा पार्ट होता है? पॉलिटिकल एनवायरनमेंट का पार्ट होता है। मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है जब मैंने ये चैप्टर आपको एक्सप्लेन किया था। इनोवेटिव टेक्निक्स के बारे में बात हो रही है तो ये टेक्निक टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट का पार्ट होगी। टेक्निक्स हाईलाइट करी थी, टेक्निक्स टेक्नोलॉजिकल, बस सिंपल लिंक करना था। इनकम के बारे में बात हो रही है, इनकम के बारे में हम कहाँ पढ़ते हैं? इकोनॉमिक एनवायरनमेंट में पढ़ते हैं। मैंने आपको बोला ना इकोनॉमिक्स में आप जो जो चीज़ें पढ़ते हैं अगर आपको वो लिखी हुई दिखे तो उसे बिना सोचे समझे इकोनॉमिक एनवायरनमेंट का पार्ट डिक्लेयर कर देना। जहाँ तुम्हें रूल्स, लॉज, रिस्ट्रिक्शंस के बारे में पढ़ने में आए, लीगल एनवायरनमेंट का पार्ट कर देना। गवर्नमेंट आए, पॉलिटिकल उसका पार्ट कर देना। अगर पीपल से रिलेटेड, सोसाइटी से रिलेटेड कोई चीज़ आ रही है तो सोशल उसका पार्ट हो जाएगा। टेक्नोलॉजिकल, टेक्निक, इनोवेशन, यूनिकनेस, इन सबसे रिलेटेड कुछ हो तो वो आपके टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट का पार्ट हो जाएगा। बस सिंपल आपको वर्ड्स पे जाना है, वर्ड्स पहचानने हैं और उसको लिंक करना है फिर डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट से। चलिए अब हमारा आ गया है ये लास्ट थर्ड क्वेश्चन, ठीक है। ये है Konark Limited, Konark Limited is an electronic goods manufacturing enterprise situated in Shivpuri, Madhya Pradesh. मेरी एक फ्रेंड भी रहती है वहाँ पे। It is earning a very low revenue in comparison to competing electric goods manufacturing enterprises Nova Limited situated in Mumbai. Both Konark and Nova's operation are affected directly by the investors, customers, competitors and suppliers, which are unique to their respective locations. In addition to this, individual forms of this, uh, field are affected indirectly by the factors like the money supply in the economy, composition of the families, the technological changes, etc. Identify and state the features of the concept discussed in the above paragraph. Also state any 4 points of importance of this concept. Simple question है, बस हिंदी समझनी है आपको इसकी। क्या बोल रहे हैं ये? बोल रहे हैं, मैं थोड़ा यहाँ पे हूँ, आप चाहें तो पॉज करके खुद भी पहले एनालाइज कर सकते हैं इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। उसके बाद प्ले करके देख लीजिएगा कि आपका आंसर एक्चुअली मेरे आंसर से मैच कर रहा है कि नहीं। ये बोल रहे हैं कोनार्क लिमिटेड जो है वो एक इलेक्ट्रॉनिक गुड्स मैन्युफैक्चरिंग एंटरप्राइज है, मतलब इलेक्ट्रॉनिक गुड्स बनाती है ये शिवपुरी में, मध्य प्रदेश के। ये बहुत लो रेवेन्यू जनरेट कर रही थी इन कंपैरिजन टू, इनका कोई कंपेटिटर है उसके कंपैरिजन में ये बहुत ज़्यादा लो रेवेन्यू जनरेट कर रही थी। वो कंपेटिटर का नाम क्या है? नोवा लिमिटेड, जो कि कहाँ सिचुएटेड है? मुंबई में सिचुएटेड है। Both Konark's and Nova's operation are affected directly by the investors, customers, competitors and suppliers, which are unique to their respective locations. ये बोलते हैं इन दोनों के जो ऑपरेशंस है ना काफ़ी हद तक इन्फ्लुएंस होते हैं इन्वेस्टर्स से, कस्टमर से, कंपेटिटर से, सप्लायर से, जो कि रिस्पेक्टिव लोकेशंस पे यूनिक है, मतलब उसके अलग है, इसके अलग है ऑब्वियसली।
In addition to this, individuals, firms of this field are affected indirectly by the factors like the money supply in the economy, composition of the families and technological changes. इसके अलावा कुछ जनरल फैक्टर्स भी हैं। लाइक कहने का मतलब ये है कुछ स्पेसिफिक फैक्टर्स थे जो उनको रिस्पेक्टिव रिस्पेक्टिव वे में इन्फ्लुएंस करते थे, और कुछ जनरल फैक्टर्स हैं जो सबको मतलब दोनों को सेम वे में इन्फ्लुएंस करते हैं। जैसे कि इकोनॉमी में मनी सप्लाई की सिचुएशन कैसी है, कंट्री में फैमिलीज का कॉम्पोजिशन कैसा है, टेक्नोलॉजिकल चेंजेस कितने आ रहे हैं। फिर ये बोल रहे हैं identify and state the feature of the concept discuss in the above paragraph. ऊपर वाले पैराग्राफ में कौन से वाले फीचर के बारे में डिस्कशन हुई है, आपको वो स्टेट करना है और आइडेंटिफाई करना है और स्टेट करना है, और चार पॉइंट्स इंपॉर्टेंस के उस कॉन्सेप्ट के और ज़्यादा आपको एक्सप्लेन करने हैं। मेरे को ऐसा लग रहा है मैंने हिंदी बताते बताते समवॉट आपको आंसर ही बता दिया है, बट ठीक है, फिर भी थोड़ा दिमाग लगा के पता लगाने की कोशिश करो क्या होगा करेक्ट आंसर। हिंट मिल चुका है तुम्हें। And the correct answer is the business and, uh, dis, uh, the concept discussed here is business environment and the feature is relativity features of business environment. The main features of business environment are as follows: totality of external forces, specific and general forces, interrelatedness, dynamic feature, uncertainty, complexity, relativity. ठीक है, फिर इंपॉर्टेंस के बारे में बात करेंगे, बट बिफोर that आप ये समझ लीजिए छः नंबर का क्वेश्चन है, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि इन्होंने ना एक्सप्लेनेशन कुछ ज़्यादा ही लंबी कर दी है, छः नंबर के अकॉर्डिंग बहुत ही मतलब ज़्यादा हो गई है। बट एनीवेज, मेन फीचर्स क्या है business environment की? टोटलिटी ऑफ एक्सटर्नल फोर्सेस। कहने का मतलब है ये business environment सारे फोर्सेस को मिला के बनती है, मतलब एक, एक ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन के बाहर जो भी चीज़ें आ रही है, जो भी फीचर्स आ रहे हैं, उन सबको कंबाइंड कर दे तो हमारी क्या बनती है, हमारी एक्सटर्नल फोर्स, मतलब हमारी business environment बनती है। तो ये सारी एक्सटर्नल फोर्सेस का कॉम्बिनेशन है। फिर है specific and general forces. Specific forces जो कि कुछ रिस्पेक्टिव इंसान को ही इन्फ्लुएंस करती है, वेयर जनरल फोर्सेस जो सबको सेम वे में इन्फ्लुएंस करते हैं। ये तो क्लियरली मेंशन था और ये एक्सप्लेनेशन के टाइम पे मैंने आप लोगों को बता भी दिया था, राइट। उसके अलावा इंटर रिलेटेडनेस, एक चीज़ दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होती है, दूसरी चीज़ तीसरे के ऊपर डिपेंडेंट होती है, वो चीज़ एक्सप्लेन की हुई है। Dynamic nature, business environment kind of बदलता रहता है बदलते समय के साथ। अनसर्टेनिटी, business environment का कोई भरोसा नहीं है, बिल्कुल भी सर्टेन नहीं है। कॉम्प्लेक्सिटी, business environment इतनी सारी चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, ऊपर से ये डायनामिक भी है, तो इसलिए इसको बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बोला जा सकता है, ये सिंप्लीफाइड नहीं है। रिलेटिविटी, रिलेटिविटी मतलब हर रीजन से इन्फ्लुएंस होती हैं चीज़ें, कोई भी बिजनेस और उसके फैक्टर्स एक पर्टिकुलर रीजन के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, उस रीजन में जो भी चीज़ें पाई जाती हैं वो दूसरे रीजन में नहीं पाई जाती, तो जो भी इन्फ्लुएंशियल फैक्टर्स होते हैं ना वो रीजन वाइज भी बाइफिकेटेड होते हैं।
इंपॉर्टेंस की बात करें, उन्होंने चार पॉइंट्स बोले थे इंपॉर्टेंस पे लिखने में। ये बोलते हैं good understanding of environment not only helps the manager to deal with uncertain situations but also helps enterprises to identify and benefit from opportunities that the environment offers. The following points highlight the importance of business environment. First है, it enables the firm to identify opportunities and get the first mover advantage. मुझे पता है मेरे लिए क्या फ़ायदेमंद चीज़ें आ रही हैं, राइट right? तो मैं उससे उसका भरपूर फ़ायदा उठाऊंगी। अगर मैं अपने business environment पे नज़र ही नहीं रखूंगी तो क्या मुझे पता लगेगा मेरे लिए कौन सी फ़ायदेमंद चीज़ें आ रही हैं? नहीं पता लगेगा। So as a result of which फ़ायदा उठाने की बात तो दूर की है, हो सकता है मैं उस चीज़ का प्रॉपरली यूटिलाइजेशन भी ना कर पाऊँ जब वो एक्चुअली मेरे पास आए, because I wasn't prepared for it, right? तो आपको फर्स्ट मूवर एडवांटेज मिल जाता है अगर आप अपने business environment पे थोड़ा सा नज़र रखते हैं तो। एज वेल एज आपको वो थ्रेट्स और अपॉर्चुनिटीज़ जो आपके लिए आ रही होते हैं उसके लिए भी प्रिपेयर कर देता है। वो माइट भी आपका नेक्स्ट पॉइंट होगा। It helps the firm to identify threats and early warning signals. मतलब जितने भी ऐसी चीज़ें आपके लिए आ रही है जो आपके लिए थ्रेट बन सकती हैं, अगर आप business environment को अच्छे से ट्रैक करो, अच्छे से उसके ऊपर नज़र रखो, तो आपको उनके बारे में पहले से पता चल जाएगा और आप उसके लिए प्रेपरेशन पहले से करके रख लेंगे। जैसे कोविड आने वाला था, कुछ लोगों को पता था वह कोविड के चलते हुए कुछ भी हो सकता है, तो उन्होंने पहले ही अपने घर का पूरा स्टॉक भर के रख लिया था। अब वो वो लोग थे जिन्होंने अपने बिजनेस मतलब अपने एनवायरनमेंट पे अच्छे से नज़र रखी थी, और बाकी लोग जिन्होंने नहीं किया था वो बाद में यूँ कर रहे थे कि हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं है, हमारे पास पीने के लिए कुछ नहीं है। It helps in tapping useful resources. आप ऑब्वियसली अपने रिसोर्सेज को बहुत यूजफुली, मतलब आप आराम से रिसोर्सेज को टैप कर सकते हैं अगर आपका business environment पे अच्छी पकड़ है तो अच्छे से आप नज़र रख रहे हैं कहाँ कौन से रिसोर्स मिल सकता है, कहाँ किस दाम पे मिल सकता है। ये आपको रैपिड चेंजेस से डील करने के लिए, कोप करने के लिए भी मदद करती है। ऑब्वियसली बदलते समय के साथ आपके अंदर बदलाव आ सकता है अगर आप उस बदलते समय पे नज़र रखें कि हो क्या रहा है उस टाइम पे। It assist in planning and helps in policy formulation. Obviously जब आप प्लानिंग करते हैं तो आप हर एक एस्पेक्ट को देखते हुए चलते हैं, आप फ्यूचर को देखते हुए चलते हैं। फ्यूचर की अच्छी नॉलेज आपको कहाँ से मिलती है? आपके business environment से मिलती है। आपके आसपास क्या चल रहा है और क्या बढ़ सकता है, ये सारी चीज़ें आपको business environment को समझ के ही आएंगी। It helps in improving performance, इससे आपकी इंप्रूवमेंट हो जाती है परफॉर्मेंस की, ठीक है। एक बार एक काम करो, ये आंसर का स्क्रीनशॉट ले लो। And now let's move to the last second question. ये है एक केस स्टडी, क्या बोलती है ये, चलिए पढ़ लेते हैं इसके बारे में। ये केस स्टडी है Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited के बारे में। IRCTC सुना होगा आपने शॉर्ट में, राइट? उसका फुल फॉर्म है ये। ये गवर्नमेंट की एक एंटरप्राइज है। E ticket booking on this website a guide. E ticket की बात हो रही है, वेबसाइट पे जाके ई टिकट्स आजकल मतलब जैसे पहले होता था, पहले क्या होता था, टिकट्स फिजिकल फॉर्म में आती थी। आजकल क्या होता है, हमारे पास फ़ोन पे एक मैसेज आ जाता है कि भैया देखिए ये आपका टिकट है और इस इस सीट में आपको बैठना है, ये आपका पीएनआर नंबर है और स्टफ जितना भी होता था। तो पहले टीसी को हम फिजिकल टिकट दिखाते थे, हम मोबाइल फ़ोन दिखाते थे कि ये देखिए। और टीसी भी आजकल हाथ में टैब लेके आता है इंस्टेड ऑफ। परसों नरसों ही मैंने ट्रैवल किया, I saw this thing. पहले टीसी के हाथ में ना इतने सारे पेपर्स हुआ करते थे, इस बार वो टीसी आया उसके हाथ में इतना सा टैब था और वो यूँ टिक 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 किया जा रहा था कि ये सीट इसकी है, ये सीट इसकी है, ये सीट इसकी है, एंड that's it. कितना ईजी हो गया चीज़ें, right. Register as an individual, registration is free. आपने देखा होगा अगर आपने आईआरसीटीसी चलाया है अभी तक या नहीं चलाया तो एक बार चला के देखना, ये बेसिक चीज़ें आपको आनी चाहिए, ठीक है। वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने की कोई चार्जेस नहीं है। जैसे फेसबुक पे अपन अकाउंट बनाते तो रजिस्टर करते हैं ना, पहले अपना नेम, अपना फ़ोन नंबर, अपना मेल आईडी सब डालते हैं ना, उसको रजिस्ट्रेशन बोलते हैं। तो सेम चीज़ रजिस्ट्रेशन आईआरसीटीसी पे भी होती है और वो फ्री ऑफ कॉस्ट है। Log in by entering your user name and password. जब आप अपनी रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो वहाँ पे आपसे वो पूछता है कि आप अपना यूज़र नेम क्या सेट करना चाहते हैं एंड पासवर्ड क्या रखना चाहते हैं। फिर जो भी आप सेट करते हैं, अगली बार अगर आपको लॉग इन करना होता है तो उस आईडी पासवर्ड के थ्रू आप लॉग इन आईडी मतलब लॉग इन करते हैं। जैसे इंस्टाग्राम फेसबुक पे आपने आईडी पासवर्ड बना दिया, उसके बाद जब भी आपको लॉगिन करना होता है, चलो ये तो हमेशा चलते रहते हैं, अगर अगर वेबसाइट पे जाके आप करें, फेसबुक की वेबसाइट पे मतलब ऑनलाइन जाके अगर आप लॉगिन करना चाहें तो आपको आईडी पासवर्ड डालना पड़ता है ना, बस उसी चीज़ के बारे में बात हो रही है। The plan my travel and book tickets page appears. वहाँ पे एक पेज अपीयर होता है जिसमें लिखा होता है plan my travel and book tickets, मतलब मेरा ट्रैवल प्लान करिए और टिकट्स बुक करिए। Use help option for any help required to book tickets. अगर मान लीजिए आप कहीं फंस जाते हैं, there is nobody to help you, तो एक ऑप्शन हेल्प का उस वेबसाइट पे भी अवेलेबल रहता है जहाँ पे जाके आप रिस्पेक्टिव इंसान से हेल्प मांग सकते हैं। Fill in the details by following the guidelines given below. आपको डिटेल्स भरनी पड़ती हैं गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए, कौन सी गाइडलाइंस जो कि नीचे दी हुई हैं। Because of technological advancement, it has become possible to book railway tickets through internet from home, office, etcetera. ये बोल रहे हैं टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट के चलते हुए आज की डेट में हम घर से अपना टिकट बुक कर सकते हैं आराम से, हमें काउंटर पे जाने की ज़रूरत नहीं होती। आप लोगों ने शायद वो ज़िंदगी अभी अच्छे से देखी नहीं होगी, आप बहुत छोटे होंगे। पहले जो होता था ना, पहले अगर आपको कहीं जाना है और टिकट्स लेनी है तो आपको पहले रेलवे स्टेशन जाना पड़ता था, उनकी एक लंबी लाइन बनती थी, लगती थी, वहाँ पे आपको खड़े होने पड़ता था, काउंटर पे आप पहुँचते थे, आप उन्हें बताते थे कि मुझे यहाँ से यहाँ तक की टिकट चाहिए, वो टिकट बना के आपको देते थे और फिर आप घर आते थे। और तत्काल में, मतलब तत्काल का मतलब होता है ट्रेन जिस दिन चलने वाले है उससे एक दिन पहले जस्ट, तत्काल में तो इतना बुरा हाल होता था, समटाइम्स लाइक किसी किसी इंसान को तीन तीन चार चार बजे रेलवे स्टेशन पे काउंटर पे मतलब लगना पड़ता था ऐसे लाइन लगा के।
मैंने वो फेज़ भी देखा है। एक बार हमें तत्काल में टिकट चाहिए थी तो मैं और मेरी बहन साढ़े तीन बजे रेलवे स्टेशन गए थे एंड हमने लाइन में बैठ के वो किया था, लेकिन तब भी हम लेट हो गए थे। मतलब ऐसा सोचो देर वर फ्यू पीपल जो हमसे भी पहले आए हुए थे वहाँ पे। तो ये हुआ करता था पहले की ज़िंदगी में। लेकिन आज क्योंकि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हो गई है, आज आपको वहाँ पे जाके काउंटर पे जाके टिकट्स नहीं खरीदनी पड़ती, आप घर से अपनी टिकट्स बुक कर सकते हैं, तत्काल वाली एज वेल एज दूसरे वाली। यहाँ आपसे पूछा गया है name and explain the component of business environment indicated in the above case. इन्होंने आंसर क्वेश्चन में ही दिया हुआ है, ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। ये आपसे यहाँ पूछना चाह रहे हैं business environment के कौन से कंपोनेंट के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। अब भी जस्ट हमने यहाँ पे पढ़ा टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, मतलब ये कौन से एनवायरनमेंट के बारे में बात हो रही होगी, टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट के बारे में बात हो रही है। It refers to the change taking place, बहुत बार पढ़ लिया अपन, राइट, मैं स्किप कर रही हूँ इसको। Explain the significant effect of this component on business firms. Business firms के ऊपर इसका सिग्निफिकेंट इफेक्ट क्या होगा? टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट में कोई भी चेंज आता है तो उसकी वजह से business environment में क्या चेंज आएगा, हम सबको पता है। With the recent improvements in technology and computerization, marketing and selling of the products is now possible online. आप मार्केटिंग और सेलिंग ऑनलाइन कर सकते हैं। पहले जैसे न्यूज़पेपर में, रेडियो पे ऐड चलानी पड़ती थी और भी बहुत सब कुछ करना पड़ता था, होर्डिंग्स लगानी पड़ती थी। आज की डेट में वो ज़रूरी नहीं है। आज की डेट में आप ऑनलाइन पे वो करो सारी चीज़ें। ऑनलाइन आप you know Google पे ऐड चला दो, आप फेसबुक पे ऐड चला दो, आप इंस्टाग्राम पे ऐड चला दो, आराम से आपकी वो हो जाती है, मार्केटिंग हो जाती है। This has increase the turnover and profit of many business concerns. इसने टर्नओवर और प्रॉफिट बढ़ा दिया है बहुत सारे बिजनेस कंसर्न्स का। Similarly, firms engaged in tours and travels and tickets booking are growing because of online system of ticket and hotel booking. ऐसे ही फर्म्स जो हैं टूर एंड ट्रैवल वाले वो बढ़ रहे हैं, ऑनलाइन टिकट्स वो हो रही हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग ऑनलाइन खरीद के अपना पूरा वो चला रहे हैं। Innovation in the area of food preservation has not only provided vast opportunities to the firm producing jams, jellies, pickles, ready to cook food, etc., but has also increased the demand and consumption of such products in the society. ये बोल रहे हैं फूड इंडस्ट्री की बात करो तो वो आजकल वो बुक आ रहे हैं ना, पाँच मिनट में आपका पूरा वो तैयार हो जाएगा। हाफ बेक्ड पराठा बेच रहे हैं वो, जिसको आपको बस थोड़ा सा और वो करना है एंड then you know आप uh, खा सकते हैं उसे। बनी बनाई सब्जियां आ रही हैं, बस उसे पाँच मिनट गैस पे रखना है और आप खा सकते हैं उसे। ये सब क्यों हो पा रहा है पॉसिबल? क्योंकि प्रेजर्वेशंस, प्रेजर्वेटिव्स एंड और भी बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई हैं, टेक्नोलॉजिकल अपलिफ्टमेंट हुई है, जिसके कारण ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो पा रही है। अब हो पा रही है तो इनका कंजम्पशन भी बढ़ रहा है, इनकी डिमांड भी बढ़ रही है। तो मतलब टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हुआ, उसकी वजह से डिमांड इंक्रीज हुई, उसकी वजह से कंजम्पशन भी उन प्रोडक्ट्स की इंक्रीज हो रही है और बिजनेस फर्म्स उससे अच्छा खासा पैसा कमा पा रहे हैं, रेवेन्यू जनरेट कर पा रहे हैं। एंड that's it. चलिए एक बार एक काम करिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
First question, second question, और ये आ गया हमारा लास्ट क्वेश्चन जिसका नाम है, जो जो अगेन एक केस स्टडी है, नाम क्या ही होगा इसका। ओके, ये बोल रहे हैं Narendra Chanchal Narendranchal Narendranchal Networks and Technologies Limited is a leader in technology innovation in USA, creating products and solutions for a connected world. It has a large research and development team which invented the first smartwatch WI, W1 या I क्या है पता नहीं, which besides showing the time would also monitor few health parameters such as heartbeat, blood, uh, blood pressure, etc. While in search of markets abroad, the company found that in India, the reform process was underway with the aim of accelerating the pace of the economic growth. Uh, the company decided to take advantage of the fact that licensing requirements have had been abolished. The company was also aware that there had been increased level of interaction and interdependence among the various nations of the world, and India could be able to base uh, for its uh, international trade. It set up its uh, office in Gujarat with a view to capture the Indian market. In a short span of time, the company emerged as a market leader. Success of the company attracted many other players to enter the market. Competition resulted in reduction in prices, thereby benefiting the customers. In the above paragraph, two major concepts related to government policy have been discussed. Explain and identify those concepts. Also explain briefly any three impacts of these concepts on the Indian business and industry. Okay okay, अगर अब मैं इसकी हिंदी बताऊं, पहले तो देखो खुद ही ट्राई कर लो, मैं थोड़ा साइड हूँ, रोक के एक बार ट्राई कर लो। ये तुम्हारा फर्स्ट वो है और ये तुम्हारा सेकंड वो है, ठीक है। I hope तुमने पढ़ लिया अपने लेवल पे। अब मैं यहाँ पे आ, आपको हिंदी बता रही हूँ इसकी। It says Narendrachal Narendranchal Networks and Technologies Limited is a leader in technology innovation in USA. एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात हो रही है कि वो यूएस में टेक्नोलॉजी इनोवेशन में लीडर हैं। ये प्रोडक्ट्स बना रहे हैं जो कि वर्ल्ड को कनेक्ट कर रहे हैं। It has a large research and development team. इनकी आर एन डी बहुत ही सही है और इन्होंने फर्स्ट स्मार्ट वॉच बनाई है जो कि टाइम के अलावा आपको कुछ पैरामीटर्स भी बताती है, health parameters like heart beat, blood pressure etcetera. आज की डेट में कोई नई बात नहीं है, राइट। आजकल तो बहुत सारी स्मार्ट वॉचेज आ गई हैं जो आपके नंबर ऑफ स्टेप्स, आपने कितने वॉक किया, मतलब कितना वॉक कितना चले हो आप, उसके उसका बारे में बता दिया, आपका ब्लड प्रेशर कैसा है, आपका हार्ट बीट नॉर्मल रेट से चल रहा है कि नहीं चल रहा है, वो सारी चीज़ें आपको ट्रैक करके बताती है। But this was the first one जो कि इस पर्टिकुलर कंपनी ने प्रोड्यूस की थी। While in search of markets abroad, the company found that in India. अब इन्होंने क्या किया, मार्केट रिसर्च करना शुरू किया कि भैया बाहर यूएस से बाहर इनको कहाँ और अच्छा मार्केट मिल सकता है, और इंडिया पे इनका दिल आ गया।
The reform process was underway with the aim of accelerating the pace of economic growth. इनको economic growth करवानी थी obviously. The company decided to take advantage of the fact that licensing requirements had been abolished. Okay, so India में क्या चल रहा था उस टाइम पे? इंडिया में एलपीजी वाले वो चल रहे थे कि भैया लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन हो रहा था और इनको बहुत ज़्यादा पसंद आई ये चीज़ कि लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट को अबॉलिश कर दिया है, तो इन्होंने सोचा क्यों ना इसका फ़ायदा उठा लिया जाए क्योंकि हमें तो वैसे भी इंडिया पसंद आ रहा है। The company was also aware that these there had been increased level of interaction and independence by the various nations in the world. Okay, company को ये भी समझ में आ रहा था कि ग्लोबलाइजेशन के चलते हुए बाहर वाले इंडिया पे रिलाई कर रहे हैं, इंडिया वाले बाहर पे रिलाई कर रहे हैं, तो ये इंटरडिपेंडेंस बढ़ रहा है जो पहले नहीं हुआ करता था, और इंटरनेशनल ट्रेड भी कहीं ना कहीं इंक्रीज हो रहा है। इन्होंने गुजरात में अपना ऑफिस सेट किया और इनका मेन मोटिव था कि पूरे इंडिया इंडियन मार्केट को कैप्चर करना है। छोटे से समय में ये कंपनी बहुत ही बड़ी you know market leader बन के आई। Success of the company attracted many other players to enter the market. इनकी सक्सेस देख के बहुत सारे और लोग आ गए मार्केट में, इनका कंपटीशन बढ़ गया और कंपटीशन के चलते हुए इनको प्राइजेस कम करने पड़े और इससे कस्टमर्स का ज़रूर भला हो गया, क्योंकि कंपटीशन के चलते हुए बिजनेस वाले तो प्राइजेस कम करेंगे लेकिन कस्टमर को सस्ते दाम पे वो चीज़ मिल जाएगी तो उनके लिए अच्छी चीज़ हो जाएगी। अब ऊपर वाले पैराग्राफ के बेसिस पे दो कॉन्सेप्ट्स जो गवर्नमेंट पॉलिसी से रिलेटेड डिस्कस की गई हैं वो आपको पता लगानी है और थोड़ी सी एक्सप्लेन करनी है। Also explain briefly any three impacts of these concepts on the Indian business and industry. इन मतलब आपको साथ ही साथ ये भी एक्सप्लेन करना है तीन इम्पैक्ट्स कॉन्सेप्ट्स, वो जो कॉन्सेप्ट आपने पता लगाई है उसके बिजनेस इंडस्ट्री पे जो होते हैं, इंडियन बिजनेस इंडस्ट्री पे जो हुए हैं या होते हैं। ओके, चलिए, तो आपका आंसर है जो दो मेजर कॉन्सेप्ट्स के बारे में बात हुई है, फर्स्ट is liberalisation, globalisation. मुझे ऐसा लग रहा है जब मैं एक्सप्लेन कर रही थी ना तो मैंने डिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस, इंटरडिपेंडेंस उस सबको एक्सप्लेन करते हुए ग्लोबलाइजेशन वर्ड मेंशन कर दिया था। साथ ही साथ लिबरलाइजेशन तो बहुत ही क्लियरली मेंशन था कि बाहर वाली कंट्री ये देख के बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी कि यहाँ पे तो ऑलरेडी एलपीजी वाले रिफॉर्म्स चल रहे हैं तो लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट कम हो गई है, मतलब लिबरलाइजेशन की तरफ उनका इशारा था। और डिपेंडेंस, इंडिपेंडेंट होना या इंटरडिपेंडेंट होना, वो जो सारी चीज़ें थी वो ग्लोबलाइजेशन की तरफ इशारा कर रही थी। तो ये दोनों फैक्टर्स हैं, ये दोनों कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि गवर्नमेंट पॉलिसी के यहाँ पे मेंशन है। तीन इम्पैक्ट्स के बारे में बात करें तो technological environment, need for developing human resource, market orientation. इसमें ये बोलते हैं increase competition force the firms to develop new ways to survive and grow in the market. जब कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो आपको कहीं ना कहीं सस्टेन करने के लिए उस मार्केट में कुछ ना कुछ नया लाना पड़ता है, कुछ ना कुछ डिफरेंट लाना पड़ता है जो आपने पहले कभी ना किया हो। ठीक है। Need for developing human resource, the new market condition require people with higher competence and greater commitment. ये बोलते हैं पहले के ज़माने में हर कोई मतलब आराम से चल जाता था मार्केट में क्योंकि काम करने वाले लोग कम थे। आजकल काम करने वाले लोग बहुत ज़्यादा है, तो आपको अगर एक्चुअली काम करना है, मतलब प्रोडक्टिव काम करना है, you want आपकी जॉब हमेशा सिक्योर रहे, तो आपको कहीं ना कहीं अपने स्किल्स पे काम करना पड़ेगा। तो ह्यूमन रिसोर्स पे कहीं ना कहीं हमें इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। Market orientation, the business environment start focusing on market orientation techniques rather than production oriented आजकल मार्केट ओरिएंटेड टेक्निक्स पे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है इंस्टेड ऑफ प्रोडक्शन ओरिएंटेड, मतलब सेलिंग पे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है इंस्टेड ऑफ प्रोडक्शन किस तरह से हो रही है उस पर। एंड दैट्स इट। यहाँ पे हमारा ये पर्टिकुलर चैप्टर का full package सीरीज़ का ये वीडियो कंप्लीट होता है, ख़त्म होता है। आई होप आपको सब कुछ बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। आई होप आपने अच्छे से you know अटेम्प्ट किए होंगे पहले ये क्वेश्चंस। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ये सीरीज़ पूरे चैप्टर्स इंक्लूड करेगी और उसके बाद कंबाइंड चैप्टर्स की भी एक वो आएगी, मतलब सीरीज़ क्या इसी सीरीज़ में ही एक्सटेंशन होगा थोड़ा सा, तो उसके लिए वेट करिए। ट्वेल्थ बोर्ड्स के हमारी प्रेपरेशन शुरू हो चुकी है, उसका भरपूर फ़ायदा उठाइए। जो भी डाउट है कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, आपकी कोई स्पेशल डिमांड है कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वो सारे के सारे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप कलेक्ट कर सकते हैं। And at the same time आपको पता है कि Magnet Brains अब YouTube as well as application as well as website तीनों जगह अवेलेबल है और हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन बांट रहा है, तो उस चीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं आप। ये सारे कोर्सेज कुछ हम आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुके हैं, कुछ और कर रहे हैं, इन बिटवीन है, प्रोसेस में है। सो हर एक चीज़ को अच्छे से देखिए, जो आपके काम की चीज़ है, काम की वीडियो है, उसको अच्छे से तसल्ली से टाइम निकाल के देखिए और बढ़िया बढ़िया मार्क्स लाइए, लाइफ में बढ़िया बढ़िया कुछ करिए। And that's it. Thank you so much for watching this video.